इस्लामिक फाइनेंसिंग या इस्लामिक इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स जो ऑफर करते हैं इदारे, उनको एक कंप्लायंस रिपोर्ट देना होती है उस एंटिटी को कि हमने शरिया प्रिंसिपल्स के साथ कंप्लाई किया है और उसको जब ऑडिट किया जाता है, उसको एंटिटी का ऑडिटर उसके ऊपर ओपिनियन देता है, तो वो जो शरिया ऑडिट है it is done not under I S it is done under I S A three thousand की अप्रोच के अंदर, लेकिन वहाँ पे जो ऑडिटर एक्सपर्ट है, वो मुफ्ती साहब होते हैं, जो कि उन शरिया प्रिंसिपल्स के साथ कंप्लायंस में ऑडिटर को हेल्प करते हैं, ऑडिटर प्रोसीजर परफॉर्म करता है, वो फ्रेमवर्क बनाने में हेल्प करते हैं। तो शरिया कंप्लायंस is an area जो कि पाकिस्तान में है। इंश्योरेंस के अंदर एक और एरिया है IBNR IBNR stands for losses incurred but not reported होता क्या है कि दिसंबर इकतीस दो हज़ार इक्कीस खत्म हो गया और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पंद्रह फरवरी को बन जानी है। लेकिन जो साल गुजर गया है, उसमें से पर्टेन करने वाले बहुत से लॉसेज की रिपोर्ट बाद में आती रहती है। कोई शख्स 16 फरवरी को आएगा 15 को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बन गई तो 16 को आके कहेगा कि मेरा यकम दिसंबर को एक एक्सीडेंट हो गया था। एक शख्स 16 मार्च को आएगा और वो कहेगा कि मेरा 17 नवंबर को एक्सीडेंट हो गया था। तो यार losses which have incurred but have not been reported तो उसकी प्रोविज़न क्रिएट करती है इंश्योरेंस कंपनी और ये एक सिग्निफिकेंट अमाउंट होती है। तो इस अमाउंट को अराइव करने के लिए भी एक्चुरियल एक्सपर्ट शामिल होते हैं कि जो जो उनका क्लाइंट का पोर्टफोलियो उसको लेंगे उनकी पॉलिसी की टर्म्स को देखेंगे, फिर मार्केट का डेटा लेंगे और सबकी बुनियाद पे फैसला करेंगे कि कितनी प्रोविज़न रिकग्नाइज होनी चाहिए। एंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की वैल्यूएशन की भी हमने मिसाल ली। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आप लोगों ने अगर उसके आईएफआरएस पढ़ लिखे हैं तो जो लेवल टू लेवल थ्री के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं, उसके ऊपर सब ऑब्जर्वेबल सीधी सीधी कंडीशंस नहीं होती। वहाँ पे आपको मार्केट डेटा लेके कैलकुलेट करना पड़ता है। वो तो उस कैलकुलेशन के लिए भी चूँकि वो एक्सपर्ट एरिया है, वहाँ से रिक्वायरमेंट पड़ती है। अब आ जाते हैं हम थोड़ी सी इस एरिया की तरफ़ के अब इसमें हमने क्या करना है। एज ऑडिटर्स हमें दो तरह के एक्सपर्ट का काम इस्तेमाल करने की ज़रूरत पड़ सकती है। एक है मैनेजमेंट एक्सपर्ट। मैनेजमेंट ने अपनी एक्चुरियल वैल्यूएशन करा रखी है किसी एक मारूफ एक्चुरी से। अगर हम चाहें तो इंस्टेड ऑफ़ engaging our own actuary हम मैनेजमेंट ने जो एक्चुअरी इस्तेमाल किया है उसके काम पे रिलाय कर सकते हैं कि एक रीजनेबल मारूफ बंदे से उन्होंने काम करा लिया है तो मैं उसकी रिपोर्ट को इस्तेमाल कर लूंगा। यहां पे जो गलती हम कर सकते हैं, जो कॉमन एक मिस्टेक है, वो ये है कि जब हमें पता चले कि किसी एक मारूफ वैल्यूअर ने कंपनी की प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की फेयर वैल्यू निकाली है, तो हम वो वैल्यू, वो रिपोर्ट उठाएं, उसमें देखेंगे जी इस, इस प्लॉट की कीमत इस वैल्यू ने साढ़े चार करोड़ रुपए बताई है, हम अपने रिकॉर्ड से टिक करें और अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट से टिक करें और ओके करके आगे चले जाएं। ये सबसे कॉमन मिस्टेक है, इसलिए कि when you have to rely on someone आपको कुछ और प्रोसीजर्स परफॉर्म करने हैं। So when using the work of management expert आपको तीन की लेवल के प्रोसीजर्स परफॉर्म करने हैं। जो पहला काम है उसके वैसे तो तीन हिस्से हैं, evaluate the competence, capability and objectivity. इसको मैं आम जबान में, सादी जबान में कहता हूं कि सबसे पहले देखना है कि जिसके काम पे रिलाय करने लगे हैं वो बंदा ठीक है कि नहीं, वो फर्म ठीक है कि नहीं। कंपिटेंस का क्या मतलब है कि उसके पास वो काबिलियत मौजूद है, उसके पास वो डिग्री है, वो एक्सपीरियंस है, वो, वो रिक्वायर्ड स्किल सेट है। कैपेबिलिटी होती है the ability to apply that competence. एक प्लॉट की वैल्यूएशन करना is one thing. आप एक फर्म को एक बैंक इंगेज कर लेता है कि मेरे सारे सूबों में को पचास प्रॉपर्टीज हैं, सबको वैल्यू कर दो, उसके पास शायद इतनी एक्सपर्टीज ना हो कि पूरे पाकिस्तान में काम कर सके, कैपेबिलिटी ना हो, लायक तो बड़ा हो, इतनी टीम ना हो, इतना टाइम ना हो। और तीसरी बात यह कि वो इंडिपेंडेंट है कि नहीं, क्या वो सिर्फ एंटिटी के बिजनेस पर रिलायंट तो नहीं है, क्या वो एंटिटी का इंटरनल एम्प्लॉय तो नहीं है, रिश्तेदार तो नहीं है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स पे तो नहीं है। तो ऑब्जेक्टिविटी के वो क्राइटेरिया के जो आपने कोड ऑफ एथिक्स में ही पढ़े हैं उस पर आप देख लेते हैं। तो पहली बात तो ये होगी कि ये तीनों चीजें देख ली तो बंदा ठीक है, इसका स्टेप वन टिक हो गया। आगे चलते हैं। दूसरा ये कि उसने काम क्या करना है, मैंने आंखें बंद करके अमाउंट नहीं उठा लेनी, I have to obtain an understanding कि उसका एरिया ऑफ वर्क क्या है। सो, वो एक्चुरियल वैल्यूएशन है तो उसके लिए वो कौन सा मॉडल, कौन सा मेथड यूज करता है, you will have to study a bit about it. Fair valuation है, शरिया कंप्लायंस है, जो भी है, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग ऑफ the area आपको बहरहाल ऑब्टेन करनी है, क्योंकि आप ऑडिट कर रहे हैं, सिर्फ कॉपी पेस्टिंग ऑफ अमाउंट्स नहीं कर रहे। So you have to understand कि वो काम कर क्या रहा है। और फिर आपने देखना है कि जो काम उसने यूज किया है वो आपकी वो असर्शंस के जिसको आप टेस्ट करने जा रहे हैं वो उनको एड्रेस भी कर रहा है कि नहीं। आपने इसलिए उठा लिया है, अ, उस एक्सपर्ट के काम को कि उसने फिक्स एसेट्स की वैल्यूएशन की असर्शन में आपको सपोर्ट करना है।
ये ना कर बैठे कि आप लेंगे क्योंकि एक्सपर्ट ने देख लिया है इसलिए इसकी राइट्स एंड ऑब्लिगेशन की असर्शन भी टिक हो गई या उस पर भी मैंने काम कर लिया। यू हैव टू सी कि आपके टारगेट में असर्शन कौन सी है और उसने उस असर्शन के ऊपर काम किया नहीं तो relevant assertion. And you have to see कि जब आपने उसका काम इस्तेमाल करना है कि जो डेटा उसने इस्तेमाल किया है वो कंप्लीट एंड एक्यूरेट था कि नहीं। आपके पास एक एम्प्लॉय बेनिफिट्स की वैल्यूएशन होनी है, the expert is going to value कि इतने एम्प्लॉयज हैं, इनके एज ग्रुप्स ये हैं, अगले सालों में इन्फ्लेशन इतनी होगी, डेथ रेट्स ये होंगे वगैरह वगैरह, और वो पूरा मॉडल बना। लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज तो आपके पास भी है ना एज ऑडिटर्स, तनख्वाहें तो उसकी आपको भी पता है कि आज क्या है। तो जो डेटा आप पहले कंप्लीटनेस एंड एक्यूरेसी के लिए देख सकते हैं वो आपने देखना है कि उसने उसी चीज पे काम किया कि जो, जो आपके पास भी मौजूद है। तो और फिर उसका जो मॉडल है, जो काम है, उसकी रीजनेबलनेस आपने टेस्ट करना है। तो इस सारी बात का मतलब यह है कि आपने एक्सपर्ट की रिपोर्ट को उठा के जस्ट रेफरेंस करने के लिए नहीं होती, मैनेजमेंट एक्सपर्ट की भी यू हैव टू सी कि उसने काम किस तरह से किया। जब आप ऑडिटर्स एक्सपर्ट के लिए आते हैं तो उन कामों के अलावा दो चार काम और भी ऐड हो जाते हैं, उसमें कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव काम है, उनकी तरफ हम उसके बाद आते हैं। जब आप ये कहते हैं ऑडिटर्स आपने एक्सपर्ट आपने कब एंगेज करना है, एक इंडिकेटर इसका ये जरूर होता है कि जिन सर्कमस्टांसेस में एंटिटी को एक्सपर्ट इस्तेमाल करना पड़ा हो, there is a good indication कि आपको भी जरूरत पड़ जाएगी। लेकिन this is not the only indication. Management ने एक्सपर्ट इस्तेमाल किया हो तो आप हो सकता है कि सिर्फ उसी पर रिलाई कर लें और अपना एक्सपर्ट इंगेज ना करें, फर्ज नहीं है। मैनेजमेंट ने एक्सपर्ट इंगेज किया, आपने जब ये पहली वाली तीन चार चीजें देखी, इनकी बुनियाद पे आपको लगा कि मैं इसके काम पे फुली रिलाई नहीं कर सकता, अपना एक्सपर्ट रख लेना चाहिए। या फिर ये कि रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट इतना ज्यादा था, अमाउंट इतनी बड़ी थी कि आपने कहा कि इसके एक एंटिटी है जो कि चल रही है अपना एक हिस्टोरिकल कॉस्ट मॉडल पे, एक साल उन्होंने फैसला किया कि हमने बैंकों से चूँकि लोन लेने हैं, हमारी सारी तीस तीस चालीस साल साल से हिस्टोरिकल कॉस्ट पे एसेट सारे एक दफा सबको रिवैल्यू करा लेते हैं, तो एंटिटी की बैलेंस शीट जीरो से उठ के अरबों में चली गई है। हिस्टोरिकल कॉस्ट से वंस एक ही दफा जब जंप लगे तो हो जाता है। रिस्क इतना ज्यादा, आप कहते हैं ठीक है उन्होंने बड़े अच्छे वैल्यू से कराया लेकिन मैं फिर भी मुझे कराना चाहिए, सो वो भी वजू-, लेकिन इसके अलावा ऑडिटर एक्सपर्ट की जरूरत तो इसके अलावा भी पड़ सकती है। जैसे मैंने कहा कि मैनेजमेंट ने इंटरनली फैसला कर लिया कि वो वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक किस तरह से करते हैं क्योंकि उनका तो काम ही ये है, लेकिन आपको एक्सपर्ट की जरूरत उसके अलावा भी पड़ सकती है। And to help you understand presentation and disclosure को देखने के लिए आपको किसी भी लेवल पे एक्सपर्ट, जब आपने एक्सपर्ट यूज करना है तो again you have to see relevance and reasonableness of जो उसकी अजम्पशंस है और मेथड वो यूज कर रहा है, completeness, accuracy and source data जो ऊपर भी हमने बात की वो यहाँ पे भी रेलेवेंट होगी। और फिर ये कि at the end of the day you have to assess before using your experts work के उसका काम reasonable as your audit evidence है कि नहीं। वो इन्हीं सब चीजों के नतीजे में होगा, बट एट द एंड आपने उस कंक्लूजन तक पहुंचना है कि उसके काम को मैं इस्तेमाल करने की पोजीशन में आ गया हूं कि नहीं। सो, इसके अलावा जब आप ऑडिटर्स, मैंने कहा था इसके अलावा कुछ एक आधी एडमिनिस्ट्रेटिव चीज है। ये जो सब बातें पहले पिछली स्लाइड पे हमने की, मैं इसके बाद क्विकली एक run through of what the relevant requirements of ISAs आ रहा है उसको भी हम करें एक दो मिनट में। उसकी रोशनी में ये पॉइंटर्स आपके सामने, इनकी रोशनी में what's of utmost importance is कि आप इन तमाम पॉइंट्स के अगेंस्ट डॉक्यूमेंटेशन करेंगे कि अगर आप कह रहे हैं कि you have seen that the expert is competence and capable, तो इसका फैसला आपने किस बुनियाद पे किया? इस बुनियाद पे किया कि वो वो पीबीए की लिस्ट पे है, वो एक इंजीनियर है, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड है, उसका क्लाइंट पोर्टफोलियो आपने देखा है, कैसे फैसला किया, ये आपने डॉक्यूमेंट करना है। आप ये कह रहे हैं कि मैंने उसकी completeness and accuracy of data देख लिया, तो कहां से कैसे देखी है, डॉक्यूमेंट करना है। सो, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अब इसका जवाब ये हो सकता है ऑडिटर की तरफ से कि जब मैंने उसकी अमाउंट यूज किया सब कुछ मैंने कर लिया था, but we all know whatever is not documented is not done. तो यहाँ पे इन सब चीजों को हमें डॉक्यूमेंट भी करना पड़ेगा। एक जो एडिशनल कंसिडरेशन है कि जब आपने एक्सपर्ट को इंगेज करना है एज ऑडिटर्स एक्सपर्ट, तो आपको उसके साथ एक बहुत अच्छा एग्रीमेंट करने की जरूरत है। बहुत लंबा चौड़ा कोई तफसीली एग्रीमेंट नहीं है। It is similar to the mode that we follow कि जिसके अंदर हमारे हम अपने क्लाइंट के साथ एक एंगेजमेंट लेटर साइन करते हैं। तो अब हम किसी को एंगेज कर रहे हैं तो एक एंगेजमेंट लेटर होगा, एग्रीमेंट uh, कहते हैं उसको, एंगेजमेंट लेटर कहते हैं, आप whatever the name में भी उसके अंदर आप उसके साथ एग्री करेंगे कि उसका nature, scope and objective of his work क्या है, हमारी जिम्मेदारी क्या होगी, उसकी जिम्मेदारी क्या होगी, हमने क्या क्या डेटा प्रोवाइड करना है उसके अगेंस्ट, उसने क्या रिपोर्ट प्रोवाइड करनी है, किस वक्त तक प्रोवाइड करनी है, और कम्युनिकेशन को तय करेंगे। कॉन्फिडेंशियलिटी रिक्वायरमेंट्स उसके अंदर डालनी बहुत जरूरी है, क्योंकि आप क्लाइंट के की इंफॉर्मेशन एक एक्सटर्नल पार्टी से शेयर करने लगे हैं। So this is an absolutely necessary step कि आप बाहर किसी को इंफॉर्मेशन देने लगे हैं, जो कि एक प्रॉपर्टी वैल्यू है, एक्चुरियल है, एंटिटी की इंफॉर्मेशन देने लगे हैं, तो आप पे कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच का रिस्क हो सकता है। वो रिस्क आप नहीं ले सकते जब तक आपने उसके साथ कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट नहीं कर लिया। करने की इजाजत, वो इन्फॉर्मेशन किसी और को देने की इजाजत आपके फ्रेमवर्क में ही है, I S as में ही है, तो आप कोई कोई गलत काम नहीं कर रहे, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि उसके साथ आप पहले कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट साइन करें। सादा सा कॉन्फिडेंशियलिटी एग्रीमेंट जिस तरह की हमारी रिक्वायरमेंट है उसी तरह का इसके साथ भी हो सकता है। आमतौर पे एक्सपर्ट के काम को इस्तेमाल करने में गलतियां क्या होती हैं कि बहुत लेट इंगेज किया जाता है, ऑडिट के एंड पे किया जा रहा होता है, उसको टाइम नहीं मिलता, वो चीजें ठीक नहीं हो पाती, स्कोप ऑफ वर्क को लिमिटेशंस डिस्कस नहीं होती, कंसिडर नहीं होती। जो उसका स्कोप ऑफ वर्क है वो अगर फुल स्कोप है या लिमिटेड है उसको क्लेरिफाई नहीं किया जाता। मैंने फुल स्कोप और लिमिटेड की मिसाल दी कि एक ये है कि वो पूरे एम्प्लॉय बेनिफिट्स का की अमाउंट्स निकाल के दे, लिमिटेड ये है कि सिर्फ उसके अंदर इन्फ्लेशन के अजम्पशंस को टेस्ट कर दे। तो उसका स्कोप ऑफ वर्क क्लियर होना बड़ा जरूरी है। फाइंडिंग एंड जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो प्रॉपरली एड्रेस एड्रेस हो रही हों उसकी रिपोर्ट में, और फिर हमारे पे जो इम्पैक्ट है वो नजर आए। इनसफिशिएंट कम्युनिकेशन की वजह से प्रॉब्लम आ सकते हैं कि उसने रिपोर्ट क्या देनी है। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है बजटरी कंसिडरेशंस। ये एक चैलेंज जरूर होता है कि जब आपने ऑडिटर्स एक्सपर्ट इंगेज किया है कि आप उसकी कॉस्ट को किस तरह से पिकअप करेंगे, because he is your expert. आप ये नहीं कर सकते कि इसकी फीस मैनेजमेंट दे दे, so you have to bear the fee. अब उस फी को आप आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस या फी में कहां पे एब्जॉर्ब करते हैं, that's your problem. अगर क्लाइंट ही उसकी फी दे रहा होगा तो वो मैनेजमेंट एक्सपर्ट बन जाएगा। तो budgetary considerations are always a challenge, लेकिन बाज जगह पे एरियाज ऐसे आ जाते हैं कि आप ऑडिटर्स एक्सपर्ट इंगेज किए बगैर आगे चलना मुश्किल हो जाता है due to the significance of the matter और the technicality of the matter, तो करना पड़ता है। uh, हमारे यहाँ जो एक्सपर्ट्स हैं वो uh, ये भी मैं आपको uh, बता सकता हूँ कि वो ऑडिटर्स की लिमिटेशंस को समझने भी लगे हैं कि एक काम के जो किसी एंटिटी ने करवाना है उसका रेट और है, एंड they understand कि ऑडिटर ने रिव्यू करना है for the purpose of audit. उनको भी पता है कि उनका स्कोप कुछ कम है इन this regard कि उनके पास एक ऑलरेडी अक्सर केसेस में एक्सपर्ट की कि वह काम भी मौजूद होता है, रिव्यू कर रहे होते हैं, they know कि इसकी बेसिस पे सिर्फ ऑडिट होना है, तो वो थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते हैं, कुछ रेट्स को रिड्यूस कर देते हैं, एटलीस्ट those experts के जो कॉमनली ऑडिट फर्म्स के साथ काम कर रहे होते हैं। सो क्विक रन थ्रू, ये ये रन थ्रू में यहाँ पे हमारा मकसद इसको डिटेल में गो थ्रू करना नहीं है, लेकिन मैं ये इसलिए दे रहा हूँ कि uh, जिस तरह से मैंने शुरू में कहा था कि auditing standards are the key manual के जो आपने रोजमर्रा काम में इस्तेमाल करना है, तो आपके पास जस्ट रेफरेंस होना चाहिए so that you can go go back there whenever needed. तो I S A six twenty auditors expert के लिए जिसमें इस बारे में गाइडेंस है कि एक्सपर्ट को इंगेज उसकी जरूरत कब कब पड़ती है, उसका nature, timing and extent of audit procedures हमारे क्या होते हैं, एक्सपर्ट की कंपिटेंस कैपेबिलिटी कैसे देखनी है, उसके एरियाज की एक्सपर्टीज कैसे ऑब्टेन करनी है, एग्रीमेंट के बारे में क्या क्या चीजें उसमें होना जरूरी है, वो जैसे हमने स्लाइड पे देखी वही बातें हैं, कुछ इसमें कुछ तफसील ज़ाहिर स्टैंडर्ड्स में होगी, उसके वर्क की एडिक्वेसी को असेस करना है। और आखिरी बात जो हमने डिस्कस नहीं की वो ये है कि ऑडिटर्स एक्सपर्ट इंगेज हो भी जाए तो ऑडिटर्स रिपोर्ट में उसका नाम नहीं आता। You are responsible for the audit. उसका नाम आने की एक्सेप्शन सिर्फ एक है कि जहां पे ऑडिटर्स एक्सपर्ट का नाम आने से यूजर की अंडरस्टैंडिंग ऑफ that matter में क्लैरिटी है। फॉर एग्जांपल आप क्वालिफाई कर रहे हैं किसी चीज को तो आप बताना चाहते हैं कि मैंने ये वैल्यू एक एक्सपर्ट को भी दिखाई थी और उसने वैल्यू बताई है जिसकी बेस पे मैंने स्टेटमेंट, लेकिन in that case clearly mention कि this does not reduce my responsibility of the audit of financial statements, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। सो, um, और मैनेजमेंट एक्सपर्ट के केस के अंदर I S A 500 के अंदर ये डील होता है जिसमें वही तीन पॉइंट्स हैं कि जिसका हमने जिक्र किया था, कंपिटेंसी कैपेबिलिटी देखनी है, अंडरस्टैंडिंग लेनी है और appropriateness of the audit experts work as audit evidence for relevant assertion. So expert के टॉपिक के ऊपर हम गुफ्तगू को समेटते हैं। कोई सवाल है तो बताइए जी। माइक दोस्त देंगे please.
Is a suggestion, uh, as we have practiced in our previous two sessions. Anybody who wants to contribute or question something, you might raise your hand so we can get you a mic. Thank you so much. And Aleem, we will, uh, definitely go, get, uh, approach our other offices as well.
Ji sure sure.
Thank you.
Hello, अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन ये है कि जब हम और एक्सपर्ट का एक्सपर्ट का एंगेज करते हैं for evaluation of assumptions in the financial model, तो वो मतलब जब हमें उनकी रिपोर्ट आती है तो बड़ी वेग सी होती है कि आज यूं कर लेंगे तो ये हो जाएगा, ये कर लेंगे तो ये हो जाएगा। वो क्लियर कट उनका कभी होती नहीं है कि वो they were they themselves are not confident कि भाई ये अजम्पशन जो है अचीवेबल है या नहीं है, प्रेडिक्टेबल है या नहीं है। तो इस सिलसिले में फिर क्या किया जाए?
मैं मैं आपसे अर्ज कर देता हूँ। देखिए, जब हम आ, एक फर्क है, जब जिस एरिया की हम बात कर रहे हैं वो ऑडिटिंग के अंदर एक्सपर्ट का इस्तेमाल तो हम कर रहे हैं, लेकिन you are auditing accounting estimates, there valuation are accounting estimates जिनका सब्जेक्ट I S A 540 है।
जो कि ऑडिटिंग ऑफ अकाउंटिंग एस्टिमेट्स के ऊपर है। वो हमें एक लग्जरी देता है जो कि मैनेजमेंट के पास नहीं होती, ऑफ अ पॉइंट एस्टिमेट और अ रेंज एस्टिमेट। पॉइंट एस्टिमेट क्या होता है कि मैं वैल्यू इन यूज की मिसाल लेता हूं क्योंकि जरा आसानी समझने वाली है कि आपने एक, एक कैश जनरेटिंग यूनिट है, उसके फ्यूचर कैश फ्लोज को डिस्काउंट करके उसकी आज एक वैल्यू निकालनी है। सो उसके अंदर अजम्पशंस आएंगी इंटरेस्ट रेट की और इन्फ्लेशन की और एक्सचेंज रेट की और बहुत सारी रिस्क की, एंटिटी रिस्क की, कंट्री रिस्क की, सबकी वो चीजें आ जाएंगी। इन सब की बुनियाद पे एंटिटी को एक अमाउंट चाहिए जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉग्नाइज हो। 4.936 बिलियन वो अमाउंट होगी। कोई अमाउंट एक होगी तो रिकॉग्नाइज हो। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये तो नहीं आता इसकी अमाउंट साढ़े चार से साढ़े पांच बिलियन के दरमियान की हो सकती है, ऐसे नहीं, एक अमाउंट चाहिए। एज ऑडिटर्स हम एक एक्सेप्टेबल रेंज डेवलप कर सकते हैं। मैं ये काम करता हूं कि मैं उसकी एक अजम्पशंस की थोड़ी सी सेंसिटिविटी के साथ एक जो रिजल्ट निकालता हूं, वो कहते हैं इसकी अमाउंट 4.85 बिलियन से 4.95 बिलियन के दरमियान हो तो ठीक है। So the auditor has the luxury कि जो सेंसिटिविटी एक्सपर्ट भी दे रहा है उस सेंसिटिविटी को टेस्ट करके देखे कि क्या ये with in the acceptable range रह रहा है कि नहीं। सो एक्सपर्ट जो ऑडिटर के साथ भी होता है उसको भी ये मालूम होता है इन मैनी केसेस कि ऑडिटर को एक प्रिसाइज अमाउंट रिकॉर्ड करने के लिए नहीं चाहिए, तो वो उसको हेल्प करने के लिए रेंज दे देता है कि अगर जाहिर है कि वेरिएशन इन चीजों में होती भी है, एक प्रिसाइज अमाउंट पे एंटिटी का एक्सपर्ट भी बहुत सी अजम्पशंस लेके पहुंच रहा होता है कि ये बदल सकती हैं, वो आखिर में केवियट्स का इतना बड़ा टेबल डालता है। तो हमारा एक्सपर्ट जो है वो चूंकि उसे मालूम है कि एक लग्जरी अवेलेबल है, as long as that luxury वो जो वेरिएशन दे रहा है वो एक्सेप्टेबल रेंज ही एक दे रहा है, वो अगेन वो नहीं कह रहा कि चार से लेके छह बिलियन की रेंज दे दे, लेकिन वो जो मटेरियलिटी को देखते हुए, टोटल एक्सटेंट को देखते हुए वो एक दो तीन परसेंट की जो रेंज है उसके अंदर है, तो that that's somewhat acceptable for us, क्योंकि इन I S 540 हमने सिर्फ प्रिसाइज अमाउंट को नहीं देखना होता, हमने सेंसिटिविटी भी देखनी होती कि इंटरेस्ट को बदलें तो कितना चेंज होता है वैल्यू, इन्फ्लेशन को बदलें तो कितना चेंज होता है। तो बाज अजम्पशंस के ऊपर कोई मॉडल बहुत सेंसिटिव होता है, बाज पे नहीं होता। जिन पे बहुत सेंसिटिव है उधर आप डिस्कशन करके प्रिसीजन की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। एक एंटिटी की जिसका सारा model total local raw materials पे बेस करता हो, उसके अंदर इन्फ्ले उसमें एक्सचेंज रेट में बहुत ज्यादा फर्क आता भी रहे तो फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उनकी मैन्युफैक्चरिंग में वन परसेंट इंपोर्टेड चीजें हैं। लेकिन जो hundred percent imported raw material पे चल रहा हो उसके अंदर एक्सचेंज रेट की अजम्पशन में टेन परसेंट का फर्क आएगा, मॉडल उठ जाएगा।
सो बाज अजम्पशंस बहुत सेंसिटिव होती हैं, फिर उस पर इंसिस्ट करना पड़ेगा। सो, इसको सब्जेक्टिवली थोड़ा सा देखना पड़ेगा, but we have a bit of luxury. दोस्त आपका सवाल था।
सर, आपने बताया कि स्टैंडर्ड अलाउ करता है कि ऑडिटर जो है वो रेफरेंस दे सकता है एक्सपर्ट का।
जी
ये क्लियर कर दें कि reference in a context of name address है, ये बता दें।
जी, ये सवाल प्रैक्टिकल इसलिए नहीं है कि एक्सट्रीमली रेयर सर्कमस्टांसेस हैं, रूटीन में आपने नहीं देना। एक्सट्रीमली रेयर है कि आप उसी मैटर के ऊपर क्वालिफाई कर रहे हैं कि जिसके ऊपर आपने एक्सपर्ट का ओपिनियन लिया था, और यूजर की अंडरस्टैंडिंग ये बताए बगैर कि किस एक्सपर्ट ने काम किया था इंप्रूव नहीं हो रही, तो सिर्फ उस वक्त में इस्तेमाल करेंगे। तो एक्चुअली एक्सट्रीमली रेयर है। I have never seen it happen. There is hardly any audit कि जो, अ, हम करते हैं या बड़ी फर्म्स के अंदर, there is hardly any audit कि जहां पे एक्सपर्ट इंगेज ना होता हो। बहुत छोटी एंटिटीज होती होंगी जहां पे ना होता एक्चुरियल, तो वहां पे भी अक्सर केसेस में हो ही जाता है। आजकल सिर्फ वहां पे कि वो एक्चुरियल, अ, प्लान्स ही अब लोगों ने रखने छोड़ दिए हैं, अ, जो, अ, इस किस्म के जो रिक्वायर करें तो। लेकिन इसके बावजूद इतना एक्सट्रीमली रेयर है कि होता नहीं है। अगर होगा तो उसकी इंडिविजुअल कंसिडरेशन को देखा जाएगा। एक्सट्रीमली रेयर केसेस के लिए वो वन सेट आंसर नहीं होता, क्योंकि होते बहुत कम है ना ये चीजें।
सर अगर रेफरेंस देना भी है हमने तो ऑडिट रिपोर्ट में कौन से पैराग्राफ में रेफरेंस देंगे?
ऑडिट रिपोर्ट में आप बेसिस फॉर क्वालिफिकेशन पैराग्राफ में रेफरेंस देंगे, बेसिस फॉर मॉडिफिकेशन में बता रहे होंगे ना, बेसिस फॉर उस वो basis for opinion qualified report में उसका नाम ही basis for qualified opinion होता है।
बेसिस फॉर ओपिनियन जो सेक्शन है, basis for qualified ओपिनियन, जी जी।
आप उसके अंदर बेसिस बताते हुए जिक्र करेंगे कि ये एंटिटी ने वैल्यू रिकॉग्नाइज की हुई तीन बिलियन, हमारा एक्सपर्ट कह रहे हैं पांच सौ मिलियन है,
लेकिन अगर सर क्वालिफिकेशन है ही नहीं, अनमोडिफाइड रिपोर्ट
तो फिर जरूरत नहीं करना आपने। क्यों करेंगे? नहीं करना, नहीं अलाउ नहीं करता सर, नहीं करता।
नहीं, अगर अंडरस्टैंडिंग जो है इम्प्रूव हो रही है,
कैसे नहीं करता? नहीं करता, नहीं है।
नहीं अगर कोई एम्फेसिस ऑफ मैटर है उसको जो है वो डिस्कस करना चाह रहा है ऑडिटर।
एम्फेसिस ऑफ मैटर के अंदर आपने वैसे ही कोई ओरिजिनल इंफॉर्मेशन नहीं देनी होती, डिस्क्लोज करेगी entity, you will refer to that. तो क्वालिफिकेशन, मॉडिफिकेशन, डिस्क्लेमर, डिस्क्लेमर भी नहीं, एडवर्स ओपिनियन उस केस के अंदर जरूरत पड़ेगी। रूटीन में नॉर्मल रिपोर्ट में अनमॉडिफाइड ओपिनियन में कोई चक्कर ही नहीं है, वरना तो practice बन जाएगी।
Thank you sir, thank you sir.
जी दोस्त, मेरा दोस्त माइक चाहिए।
मैनेजमेंट की फाइनेंस टीम में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट और वो एक्चुरियल वैल्यूएशन परफॉर्म करके हमें दे रहे हैं, तो ऑडिटर्स के क्या कंसर्न हैं?
मेरे ख्याल में जी जी मैं, मैं अर्ज करता हूँ, जब आप, अ, अ, वहां पे अभी किया क्या है मैनेजमेंट ने कि अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट को एक्चुरियल एक्सपर्ट, मैनेजमेंट एक्सपर्ट के तौर पे यूज कर लिया।
I S nineteen की क्या इसमें रिक्वायरमेंट है? जी सर।
इस बात का मतलब ये है, जब आप जाएंगे कि उसकी कंपिटेंस और कैपेबिलिटी है कि नहीं, अगर उसके पास एक्चुरियल की डिग्री, एक्चुअरी की कोई वो को मेंबरशिप उनकी एसोसिएशन की, कोई पास्ट एक्सपीरियंस अदर देन के वो अपनी एंटिटी का कर रहा है, उसकी कोई प्रोफाइल वो करने की नहीं है, तो you will not be able to rely on his work.
जी सर। Sir जो पंजाब यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स हैं एक्चुरीज, क्या वो कैपेबल हैं, कॉम्पिटेंट हैं एज कंपेयर टू जो अमेरिकन्स हैं?
जी, वो
वो क्योंकि
पंजाब यूनिवर्सिटी के भी कैपेबल हैं, सिर्फ एक वो क्राइटेरिया नहीं है, लेकिन उनकी कंपिटेंस का पहला टिक लग गया कि रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है कि नहीं।
जी जी सर,
आपकी assessment is not just a check box ना, आपने मुख्तलिफ जो चीजें देखनी है, उसकी क्वालिफिकेशन है, उसका एक्सपीरियंस है, उसके पास रेलिवेंट मेंबरशिप्स हैं, अगर वो सारी चीजें टिक होती हैं और आपको ओवरऑल ठीक लग रहा है, तो ये कि वो सिर्फ पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़ा, अमेरिका से नहीं पढ़ा, ये चीज उसको डिस्क्वालीफाई नहीं करती।
ठीक सर, ठीक सर। दूसरी चीज़ सर, ये जो मैनेजमेंट है उसके 200 प्लस एम्प्लॉयज़ हैं और वो जो एक्चुरियल वैल्यूएशन परफॉर्म करवा रहे हैं वो परमानेंट स्टाफ की करवा रहे हैं, तो क्या ये एक पॉलिसी है उनकी या हमें?
जी, ये ये this depends upon the plan. इसके अंदर एक्चुअल वैल्यूएशन का मसला नहीं है कि जो लोग उस एम्प्लॉय बेनिफिट के लिए एलिजिबल हैं उसी के लिए करवाएंगे ना, तो ये तो उनकी पॉलिसी और लोगों की एलिजिबिलिटी पे डिपेंड करता है।
जी जी जी, और वो अलाउड है?
अलाउड है, जाहिर है कि एक शख्स कॉन्ट्रेक्चुअल है, उसके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि तुम इस एम्प्लॉय बेनिफिट के लिए एलिजिबल ही नहीं हो, तो फिर उसको क्यों शामिल किया जाएगा?
ठीक सर, thank.
तो वो Eligibility का मसला है। सो ये बातें आप कंप्लीटनेस एक्यूरेसी में सॉर्ट ऑफ एड्रेस कर रहे होते हैं। मैं आता हूँ सर आपके।
सर जिस तरह हम प्रीडिसेसर ऑडिटर से ऑडिटर से कम्युनिकेशन करने से पहले हमें मैनेजमेंट की परमिशन की ज़रूरत होती है, इस तरह एक्सपर्ट को भी हम मैनेजमेंट की इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज कर रहे हैं, तो हमें
जी, मैनेजमेंट की इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट से पूछ के वो इंफॉर्मेशन दी जाती है। जहां पे एक्सपर्ट्स का इस्तेमाल वाइडली होना हो तो even I S A two one zero जो एंगेजमेंट लेटर है वो ये कहता है, उसमें जो नॉन मैंडेटरी क्लॉजेज हैं उसमें ये गिवन है कि आप एंगेजमेंट लेटर में डाल दें कि हम ऑडिटर्स एक्सपर्ट एक्सपर्ट इंगेज करेंगे और इन्फॉर्मेशन उसको देंगे। सो so, जहां पे जरूरत हो तो इवन आप उस लेवल तक जा सकते हैं, बट एब्सोल्युटली राइट, मैनेजमेंट या कंसेंट से इंफॉर्मेशन बाहर जाती है, लेकिन आपका काम है I S A six hundred में आपको मना नहीं कर सकते, but they have to be on board.
Thank you sir.
Sir
Sir मेरा ये क्वेश्चन है कि अगर एक लॉयर अपने किसी क्लाइंट का रूटीन केस ले रहा है सर, उसी सेम लॉयर से हम सेम क्लाइंट का सर कोई और केस डिस्कस करें तो वो इंडिपेंडेंट श्योर होगी उस लॉयर की क्लाइंट से?
एक लॉयर के जो मैनेजमेंट का एक्सपर्ट है, आप उसी लॉयर को किसी और केस के लिए ऑडिटर्स एक्सपर्ट बना सकते हैं कि नहीं? मैं सवाल को आपके रिफ्रेज कर रहा हूं।
हाँ जी। जी जी।
बना सकते हैं, लेकिन इन सब कंसिडरेशंस को देखना पड़ेगा।
इस सवाल के ऊपर मैं एब्सोल्यूट आंसर नहीं दे सकता कि वो इंडिपेंडेंट है कि नहीं। अब वो लॉयर उस, उसका 80 परसेंट ऑफ द वर्क उसी कंपनी से हो तो मैं उसको इंडिपेंडेंट नहीं मानूंगा। क्या हाईली डिपेंडेंट है?
सर एटी परसेंट एटी परसेंट नहीं, रूटीन लेवल का जो उसका केस अगर वो रूटीन वर्क में।
सो रूटीन ये क्योंकि वो एंटिटी के लिए काम किसी और मामले पे कर रहा है, इस वजह से वो ऑडिटर्स एक्सपर्ट बनने से इनएलिजिबल नहीं हो जाता, by, by virtue of this only नहीं हो जाता। To answer your question,
बड़ी प्रैक्टिकल सी बात है कि हम जब एक्सपर्ट का, एक्सपर्ट को अपना अपॉइंट करते हैं और फिर उसके वर्क पे डिपेंड करते हैं, तो ऐसा होता है कि अगर हम उस पर वर्क पे डिपेंड नहीं करते तो हो सकता है हमारा ओपिनियन मॉडिफाइड हो जाए, और उसके वर्क से एग्री कर ले तो हमें हो सकता है एम्फेसिस पैरा डालना पड़ जाता है। यही फ़र्क है ना कि अगर हम उसके एक्सपर्ट से, अब वो एक्सपर्ट का जो, अ, अपने रिपोर्ट्स होती है वो बड़ी सी, जैसे मैंने पहले भी बताया, वेग सी होती है, तो उस पर कितना रिलाई करके हम ये जो इसको
एक्चुअली सर बात ही वो है कि जो, अ, जिसकी बुनियाद पे वो कह रहे थे कि नाम भी लिखें तो जिम्मेदारी, और शुरू में भी स्लाइड की जिम्मेदारी की, ऑडिट की जिम्मेदारी आपकी है। आपको लगता है कि आपका अपना, अपना एक्सपर्ट निकम्मा है, उन्होंने कर दो, कोई और रख लो, जिम्मेदारी ऑडिट की आपकी। अगर आपकी जजमेंट में आपके एक्सपर्ट ने जो काम किया है वो फ्लिम्जी है, then hire another one, disagree with him, don't use his work, क्योंकि आखिर में लिखा हुआ है evaluate the quality of his work, evaluate the reasonableness of his work, और आप उसी की एग्जैक्टली बात कर रहे हैं। क्या आपको लगता है उसका काम रीजनेबल नहीं है, ना इस्तेमाल करें, कोई और तरीके से इंफॉर्मेशन गैदर करें, कोई और सोर्स लें, कोई और एक्सपर्ट लें। अब जी,
तो बात तो वही आ जाती है कि वो रीजनेबलनेस का तो शायद हम पहुंच जाए, लेकिन जिस तरह जितना एक्सपर्ट वो है, we are not that expert.
अब इसके ऊपर भी मैं अर्ज कर देता हूं कि आपके पास भी ना इसके बारे में भी गाइडेंस अवेलेबल है कि हो सकता है कि to be able to use that experts work आपको अपने आप को एजुकेट करना पड़े उस इंडस्ट्री के ऊपर। अगर आप नहीं है तो किसी और चार्टर्ड अकाउंटेंट से मशवरा करना पड़े जो उसके काम को इवेल्युएट करने की स्किल रखता है। बात बिल्कुल सही है कि एक्सपर्ट का काम इवेल्युएट तो हमने करना है, हमें पता ही ना हो कि इवेल्युएट कैसे करना है। सो एज ऑडिटर्स हमें भी कुछ अपने आप को अपलिफ्ट करना पड़ता है, सीखना पड़ता है। बाज लोगों का एक्सपीरियंस से आ गया होता है, अगर नहीं है तो maybe read a book, maybe attend a course, educate yourself. तो अपने आप को अपलिफ्ट करना, और ये मैं ऑडिटिंग स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूँ कि आप अपना स्किल सेट अपडेट करेंगे, नहीं है उसको इवेल्युएट करने का स्किल तो किसी और चार्टर्ड अकाउंटेंट से मशवरा करेंगे, और अगर आप कंक्लूड कर रहे हैं कि उसका काम ठीक नहीं है तो किसी और तरीके से करेंगे। आप कंक्लूड नहीं कर पा रहे तो फिर तो ये मसला ओवरऑल क्या है कि I am not able to obtain sufficient appropriate audit evidence, कहीं पे तो कंक्लूड करना है आपने। जी
Uh, do we have a question from other offices?
जी, मैं बस, अ, दूसरे ऑफिस से आप क्वेश्चन लेंगे, we have to move to, uh, to the next topic. Ji sir,
आपने फरमाया your presentation के <clears throat> we have to hire an expert to measure the figures to determine the provisions.
केसेस होते हैं उसमें। hello जी आवाज़ आ रही है?
Lahore से आखिरी सवाल है, फिर आपके पास आते हैं।
Ji.
Okay.
So we have to measure and determine the provision या figure which has been truly reported, whatever. उसके लिए हम एक्सपर्ट हायर करेंगे, maybe lawyer, it may be engineer. But अभी ये चल रहा है सिलसिला इंटरनेशनल लेवल पे और शायद पाकिस्तान ICAP भी उसको कंसिडर कर रहा है कि ऑडिटर will report कि दी तमाम लॉ की कंप्लाइंस हुई हुई है कि नहीं हुई है। उसका कुछ नाम है मेरे जहन में नहीं आ रहा, आप शायद जानते होंगे स्टैंडर्ड का, कि ऑडिटर will report के इंडस्ट्री ने या ऑडिटी ने तमाम लॉ की कंप्लाइंस की है। तो ये ऑडिटर के लिए तो पॉसिबल नहीं है, he have to hire the expert. तो expert will be the lawyer, lawyer को एक्सपर्ट वो हायर करेगा। जैसे आपने फरमाया कि अभी आपने कहा कि तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ऑडिटर की है, वहाँ पे हमने एक्सपर्ट हायर किया है कि हम उसकी कुछ लेके बट खुद हम जजमेंट करते हैं।
ऑडिटर, मैं
बात फिगर की हो रही है कि ये फिगर मेजर हो रही है, कितनी फिगर ट्रू एंड फेयर है, बट यहाँ पे लॉ की बात हो रही है, यहाँ फिगर की बात नहीं हो रही। और लॉ ऑलवेज प्रिवेल, लॉ जो है वो ओवररूल करता है।
मैं आपको, मैं मैं आपका सवाल समझ गया,
तो my question is that कि यहाँ पे ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी कैसे डिटरमिन होगी?
मैं अर्ज कर देता
यहाँ तो ऑडिटर की बजाय सुप्रीम रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉयर की होगी, तो lawyer will be responsible for that.
वो फिर मैं अर्ज कर जी। अ, जो सवाल है जिसको आप स्टैंडर्ड की जबान में बात करें, आजकल बड़ा बज वर्ड के तौर पे यूज हुआ है पिछले कुछ अरसे में, NOCLAR, no non compliance with laws and regulations, जिस चीज की बात करें। स्टैंडर्ड IS 250 है, गाइडेंस उसके अलावा बहुत सी है, कोड ऑफ एथिक्स अपडेट हो गया है और बाकी सब स्टैंडर्ड्स में उसका बिट्स एंड पीसेस में हर जगह जिक्र आ चुका है। हमेशा याद रखेंगे कि NOCLAR, non compliance with laws and regulations के दो हिस्से हैं, डायरेक्ट लॉज, इनडायरेक्ट लॉज। ये टैक्स वाला डायरेक्ट और इनडायरेक्ट नहीं है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वाला डायरेक्ट क्या है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की अमाउंट्स, प्रेजेंटेशन, डिस्क्लोजर्स को इंपैक्ट करता है। वो कौन सा होता है? वो होता है कंपनीज एक्ट होता है, वो सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स के लॉज होते हैं, बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस होता है, इंश्योरेंस ऑर्डिनेंस होता है फॉर the relevant industries, कि जिसकी बेस के ऊपर वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बन रही है। वो आपकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है to the extent of measurement, recognition, presentation, disclosure, और वो आप करते भी हैं, हम करते भी हैं, उसकी चेकलिस्ट भी बनाते हैं, टेस्ट करते हैं, टैक्स प्रोविजन देखते हैं, तो उस हद तक आप प्राइमरी रिस्पॉन्सिबल हैं। जब आपकी सेकेंडरी रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बात आती है कि अब एंटिटी ऑपरेट कर रही है, इनडायरेक्ट लॉज कहते हैं कि इसके अलावा एंटिटी पूरे मुल्क में जितने भी लॉज हैं जो उस एंटिटी पे अप्लाई करते हैं, उन सबके लिए भी आप रिस्पॉन्सिबल हैं to the extent of your procedures. Risk assessment करेंगे, एंटिटी के लॉयर की कॉरेस्पॉन्डेंस देखेंगे, बोर्ड के मिनट्स देखेंगे, जो आईएसए 250 का सारा काम है, और उसकी बुनियाद पे कंक्लूड करेंगे। हमें अगर कोई नॉन कंप्लायंस की इंडिकेशन मिली, कोई मसला नजर आया, कहीं से कोई कोर्ट केस नजर आया, कोई लीगल एक्सपेंस में नजर आया, कोई बोर्ड मीटिंग में नजर आया, टू that extent मैंने लीगल ओपिनियन लिया और कंक्लूड कर दिया। अभी तक ऑडिट ओपिनियन के अंदर ये जबान नहीं है कि the entity has complied with all the relevant laws and regulations of the country, ऐसा नहीं है। It is, अगर आ गई तो देखेंगे। जिस फ्रेमवर्क की हम बात कर रहे हैं उसके अंदर आपकी जिम्मेदारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं, डायरेक्ट लॉस प्राइमरी जिम्मेदारी है, खुद एक्टिवली काम कर रहे हैं। इनडायरेक्ट लॉस के लिए you will perform certain procedures, जो चीज नजर आएगी उस पर ओपिनियन लेंगे, वरना इससे ज्यादा आपकी जिम्मेदारी नहीं है। बहुत मुख्तसरन मैंने अर्ज किया।
लॉ की लिस्ट भी नहीं है पूरी कि कौन कौन से लॉ अप्लाई है।
आ, आप नहीं, आपने टेस्ट ही नहीं करना। टेस्ट आपने करना है, डायरेक्ट लॉस की लिस्ट आपके पास होनी चाहिए। चार छह मैंने बता दिया, आपको पता है। उसके अलावा आप एंटिटी की लीगल कॉरेस्पॉन्डेंस देख रहे हैं, लॉयर से डायरेक्ट कंफर्मेशन ले रहे हैं, लीगल एक्सपेंस का अकाउंट देख रहे हैं, बोर्ड के मिनट देख रहे हैं, कमेटीज के मिनट देख रहे हैं, उस सब में कोई इंडिकेशन नहीं है, you are through, आपने काम कर लिया ऑडिटर का। पूरे पाकिस्तान के तमाम लॉ से कंप्लायंस का जब ओपिनियन आएगा तब देखेंगे। इस फ्रेमवर्क में आईएसएस में फिलहाल ऐसा नहीं। जी, we have to move to the other offices question.
जी, मेरा सवाल था कि लीगल एडवाइज़र की जो कंफर्मेशन होती है पर्टिकुलरली लीगल केसेस में, अब वो जो ओपिनियन दे रहा होता है वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का एडवोकेट है, वो लिख देता है कि there is strong grounds that the case will be favourable, तो उसी बेसिस पे हम ये लिख देते हैं कि भी on the basis of legal adviser opinion no provision has been made in these accounts. उसमें हमारा मतलब एक फर्दर क्या रोल हो सकता है?
जी, आ, इस केस के अंदर भी जहां पे आ, हमने दो चीजों को कंफ्यूज हम नहीं करेंगे। एक है एंटिटी के लीगल एडवाइजर से डायरेक्ट कंफर्मेशन ऑब्टेन करना, ये काम आईएसए 501 में होता है जहां पे आप एंटिटी के लीगल एडवाइजर से मशवरा लेते हैं, और उसके अलावा आईएसए 250 में होता है जिसका अभी सर ने जिक्र किया था। ये काम कंफ्यूज नहीं करना जब आप legal expert as your auditors expert engage कर रहे हैं उसके लिए। जब आपने अपना लीगल एक्सपर्ट इंगेज करना है तो उस केस के अंदर आपको वो सब बातें करनी है इंश्योर के जिसका हमने जिक्र किया था इन आईएसए 500 की स्लाइड, कि आपको डॉक्यूमेंट करना है कि आपने उसकी कंपिटेंस कैपेबिलिटी क्या देखी, आपको डॉक्यूमेंट करना है कि हमने इसको क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की, और फिर उसका जो ओपिनियन आता है It is always appreciated कि आप उससे ओपिनियन वन लाइनर के बजाय बेसिस फॉर ओपिनियन के साथ लें। A quality audit opinion considers के मैंने कौन से केस लॉज देखे हैं, कौन सा प्रेसिडेंट देखा है, जिसकी बुनियाद पे मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि एंटिटी को इसकी, इसके अंदर एंटिटी के फेवरेबल चांसेस हैं नहीं है, रिकॉर्ड करनी चाहिए, प्रोविजन नहीं करनी चाहिए। तो आपका जो क्वालिटी ऑफ ओपिनियन है, जो रिपोर्ट है, उसको गवर्न करने का आपका तरीकेकार उस एग्रीमेंट में मौजूद है। जब आपने एक्सपर्ट एंगेज करना है तो अपनी टर्म्स पे करेंगे ना आप, तो अपनी टर्म्स उसको पहले से बताइए। So I hope that clarifies. जी, किसी और ऑफिस से क्वेश्चन अगर है तो बताइए, otherwise will move to our next topic, क्योंकि कुछ तो हमने लेट uh, स्टार्ट किया था, लेकिन इसके बावजूद I would like कि हम बहुत ज्यादा ओवररन ना करें। जी, हम आमतौर पे जो लीगल एडवाइजर है उसको 501 के अंदर डील कर लेते हैं, लेकिन जब लीगल एडवाइजर ने किसी पर्टिकुलर रिकग्निशन मेजरमेंट किसी मेजर केस के ऊपर काम किया हो तो उसको आप मैनेजमेंट एक्सपर्ट के तौर पर ट्रीट करेंगे। रूटीन के अंदर बहुत से केसेस होते हैं जिनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट से कोई इंपैक्ट नहीं आ रहा होता, उसके लिए आप उसको एक्सपर्ट नहीं बना रहे होते। जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट की recognition measurement presentation disclosure hit कर रहा हो किसी एक लॉयर का ओपिनियन, तो फिर उसको एक्सपर्ट के तौर पर देखेंगे। जी, आपको सिर्फ ये रिप्रेजेंटेशन सफिशिएंट होती है, वो शेयर होल्डर ना हो, डायरेक्टर ना हो, डायरेक्ट रिलेटिव ना हो, उतनी स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट्स नहीं है जितनी ऑडिटर की है, लेकिन इंटरनल है वो भी चल जाता है। सो, uh, ये बुनियादी से कुछ बातें देखें। जी, हम uh, अगले मौजू की तरफ बढ़ते हैं, uh, जो कि हमारा है ग्रुप ऑडिट्स और Joint Audit के बारे में भी थोड़ी सी गुफ्तगू है। तो Group Audit दोस्तों आम जबान में जो कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं, in most of the cases they are the example of a group audit, but they are not the only example of group audit. इसके अलावा भी Group Audit होते हैं। इसको एक्सप्लेन करने के लिए जो पहली बात है वो ये चंद दो तीन बातें इसमें समझ लेंगे कि कंपोनेंट क्या होता है और ग्रुप क्या होता है। जो कंपोनेंट है उसकी for the purpose of general understanding पहली और सबसे बड़ी और सबसे कॉमन मिसाल एक पेरेंट कंपनी की सब्सिडरी होती है। तो सब्सिडरीज जो हैं वो आम तौर पे in most of the cases that we encounter subsidiaries are components. Component लफ्ज का मतलब हिस्सा है, उस ग्रुप का छोटा हिस्सा है, तो कंपोनेंट एक हिस्सा वो होता है। लेकिन कंपोनेंट का लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और सब्सिडरी का नहीं कर रहे कि कंपोनेंट में सब्सिडरी के अलावा भी चीजें आ सकती हैं। तो in the definition it would say कि एन एंटिटी और अ बिजनेस एक्टिविटी कि जिसकी separate financial statement group financial statement का हिस्सा बनती है। बिजनेस एक्टिविटी क्या हो सकती है कि एक एंटिटी पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही है और दूसरे मुल्क में उसकी एक ब्रांच है, एक सेपरेट कंपनी नहीं है, एक ब्रांच है। वो branch separate laws and regulations को भी डील कर रही है उस टेरिटरी की जिस दूसरे मुल्क में है, उसके फाइनेंशियल स्टैंडर्ड्स डिफरेंट हो सकते हैं, वहाँ की लोकल रिक्वायरमेंट और हो सकती है, उसका माइक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट डिफरेंट है, वो सारा फ्रेमवर्क उसका मुख्तलिफ है। वो एंटिटी की चूंकि ब्रांच है, वो एंटिटी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में ही शामिल हो जाती है, कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं लिखना पड़ता, लेकिन वो भी कंपोनेंट हो सकता है। और ऐसे कंपोनेंट के केस के अंदर भी Group Audit की requirements in terms of audit trigger कर सकती हैं। सो ये बात पहली, सब्सिडरी और कंपोनेंट। और फिर Group Audit कौन है कि जिसके अंदर मल्टीपल कंपोनेंट्स इकट्ठे होते हैं, वो Group Audit है, सिंपल सी बात होगी। और ग्रुप ऑडिटर कौन है कि जो पूरे ग्रुप का ऑडिट करता है, तो ये कंपोनेंट ऑडिटर वो है कि जो उस कंपोनेंट का ऑडिट करता है। ये बात, सारी बातें तो आ, सिंपल सी हैं, बस बुनियादी बात यह है कि component is not necessarily a subsidiary, इसके अलावा भी हो सकते हैं। हमें आ, देखना क्या होगा इस, इस स्टैंडर्ड को और इस टॉपिक को देखने के लिए, पहले हम जो ज्यादा कॉम्प्लेक्स मैटर है उसके अंदर रहेंगे, यानी कि we are in the shoes of the group auditor. इस टॉपिक के अंदर you can be a component auditor as well, but when you are a component auditor the matters are a lot simpler. ज्यादा मसले, ज्यादा जिम्मेदारियां, ज्यादा काम ग्रुप ऑडिटर का होता है, इसलिए हमारे डिस्कशन का फोकस भी ग्रुप ऑडिटर होना होगा, पेरेंट कंपनी का ऑडिटर होना होगा। So the, the most important thing, the first step for a group auditor is to understand कि इस एंटिटी के कंपोनेंट्स हैं कितने। ये समझने के लिए ग्रुप ऑडिटर को देखना पड़ेगा कि ग्रुप का स्ट्रक्चर क्या है, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन किस तरह से फ्लो करती है, ताकि उसकी इंफॉर्मेशन, उसकी बेसिस पे वो ऑडिट अप्रोच ड्रॉ कर सके। इस चीज को हम अभी एक एग्जांपल के साथ देखते हैं, बट बिफोर that ये कॉन्सेप्ट हमें याद रखना है कि when you are auditing group financial statements, कि जिसका हिस्सा हो सकती हैं लेट से चार सब्सिडरीज, उन चार सब्सिडरीज में हो सकता है कि एक का ऑडिट आप खुद करते हो और तीन का ऑडिट कोई और ऑडिट फर्म्स करती हो। जब आप कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाएंगे तो the auditor of the consolidated financial statements is responsible for the group financial statements और उसके तमाम अमाउंट्स और तमाम रिस्क के लिए आप जिम्मेदार हैं। कंपोनेंट ऑडिटर मौजूद है, आपको अच्छा लगता है उससे काम करवा लें, उसके काम पर रिलाई कर लें, उसका पूरा फ्रेमवर्क एग्जिस्ट करता है। कंपोनेंट ऑडिटर अच्छा नहीं लगता, खुद जाके कर लें। कंपोनेंट ऑडिटर नहीं है, खुद जाके कर लें। नहीं जाके कर सकते तो स्कोप लिमिटेशन देख लें। लेकिन जब आपने ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ऑडिट करना है तो उसमें तीन सब्सिडरीज हों या तीन सौ सब्सिडरीज हों, आप पूरे ग्रुप के लिए रिस्पॉन्सिबल हो गए, पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के लिए आप रिस्पॉन्सिबल हैं। काम खुद करना है या कंपोनेंट ऑडिटर से कराना है, ये अगला सवाल है। In many cases you will be able to use the work of the component auditor. ये स्टैंडर्ड ISA 600 के अंदर ये सवाल एड्रेस होता है। थोड़ी सी history for the, uh, for the senior lot specially, क्योंकि, uh, जिन नौजवानों ने तो पिछले दो चार छह साल में स्टैंडर्ड पढ़ा है उन्होंने तो देखा ही, देखा ही ISA 600 इस नई शक्ल में है। इससे पहले स्टैंडर्ड होता था ISA 600 using the work of another auditor, कि जिसके अंदर आप किसी और ऑडिटर का काम इस्तेमाल करते थे लाइक एन एक्सपर्ट और ओपिनियन दे देते। फिर ये चेंज हुआ into the audit of group financial statements कि अब पूरे के आप जिम्मेदार हैं, पूरे का रिस्क असेस करें, मटेरियलिटीज असेस करें, कंपोनेंट के ऊपर देखें क्या काम होना चाहिए, वो काम कंपोनेंट ऑडिटर कर देता है, बिस्मिल्लाह, नहीं है तो खुद करें, नहीं हो सकता क्वालिफाई करें, स्कोप लिमिटेशन देखें, मटेरियलिटीज की देखें रोशनी में, बट जिम्मेदार आप पूरे ग्रुप के लिए हैं। So this is the fundamental idea. इसको अब हम एक क्विक सी एग्जांपल के जरिए देखते हैं कि एक ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमने बना ली कि जिसके अंदर पेरेंट कंपनी है Lahore shoes limited. Baby example है ये, ऐसे ही थ्योरेटिकल सी, अ, कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, ताकि हम वेरियस फैक्टर्स को एक दफा देख लेंगे किस किस किस्म के इफेक्ट कर सकते हैं। तो हमारे पास पेरेंट कंपनी आ रही है लाहौर शूज लिमिटेड और उसकी तीन सब्सिडरीज हैं। अ, कराची सेल्स प्राइवेट लिमिटेड, उन्होंने जूते बेचने के लिए अलहदा कंपनी बना दी। उसके बाद उन्होंने लेदर गारमेंट्स का एक बिजनेस शुरू किया, उसका नाम रख दिया पिंडी लेदर गारमेंट्स। एक जेम स्टोन्स जो जूतों में लगते थे, उन्होंने कहा इसकी अलहदा दुकान खोल लें या अलहदा बिजनेस क्रिएट कर लें, मुल्तान जेम्स बन गए। और फिर थोड़ा सा एक्सपेंड किया मुल्क से बाहर, तो श्रीलंका में जाके भी एक सब्सिडरी क्रिएट कर ली और वहां पे सेल्स शुरू कर दी और उसका नाम रख दिया L S L Lanka limited. अब ये जो कंपनीज हैं इनके ऑडिटर्स कौन-कौन हैं?
एलएसएल लिमिटेड का जो पेरेंट कंपनी है उसका ऑडिटर है एबी एंड कंपनी, कराची सेल्स का भी वही ऑडिट कर रहा है। मुल्तान जेम्स का ऑडिट कर रही है सीडी एंड कंपनी और पिंडी लेदर का ऑडिट कर रही है EF and company, and the Sri Lankan auditor is TJ and company. ये हमारे पास एक स्ट्रक्चर बन गया। अब देख लेते हैं कि इन एंटिटीज के साइजेस क्या हैं। अच्छा, तो हम इस पूरे स्ट्रक्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जब आप ग्रुप ऑडिटर बन गए, जब ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बननी है ऑफ द एलएसएल ग्रुप, तो फिर आप सिर्फ एलएसएल और कराची सेल्स लिमिटेड के लिए जिम्मेदार नहीं रह गए। जब पूरे ग्रुप की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनेंगी तो आप पूरे ग्रुप का ऑडिट कर रहे होंगे। Now let's have a look at the, the sizes of these entities के हमारे पास जो ये, अ, 1200 मिलियन रुपीस का रेवेन्यू है एबी एंड कंपनी का, 800 मिलियन का, अ, सॉरी लाहौर शूज का 800 मिलियन का, कराची सेल्स का, मुल्तान जेम्स 400, पिंडी लेदर छोटी सी कंपनी है 30 मिलियन और एलएसएल लंका 50 मिलियन। तो ये हमने साइजेस बना लिए। इसकी रोशनी में अब हम ये फैसला करेंगे और इसको छोटी सी केस स्टडी के तौर पे लेके चलेंगे कि ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऑडिट के अंदर हमें क्या-क्या कुछ करना होता है। पहली बात ये कि हमें ये फैसला करना पड़ता है कि जो कंपोनेंट्स हैं उनको हम कैटेगराइज कैसे कैसे करेंगे। So the categorizations are going to be as follows. पहली कैटेगरी है significant component. A component will be significant based upon its financial significance. कि जो बहुत बड़ी, बड़े कंपोनेंट्स हैं वो सिग्निफिकेंट कंपोनेंट, उनके ऊपर काम क्या क्या करना होता है उसकी तरफ हम बाद में आते हैं, अभी सिर्फ कैटेगराइजेशन कर। पहला काम ये कि आप कैटेगराइज करेंगे। अब यहाँ पे आपको नजर आ गया कि आपके पास 1 2 3 4 कंपोनेंट्स हैं, इसमें से सिग्निफिकेंट कंपोनेंट कौन सा है, पहला टेस्ट ये। दूसरा टाइप ऑफ कंपोनेंट हो सकता है कि जो सिर्फ अमाउंट की वजह से तो सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन उसके अंदर सिग्निफिकेंट रिस्क रिजाइड करता है। सो दूसरा कंपोनेंट वो हो सकता है। रिस्क क्या होता है, सिग्निफिकेंट रिस्क क्या होता है, इसके ऊपर मैं दोबारा नहीं जाऊंगा, हमने पिछले अपने 2 हफ्ते पहले के डिस्कशन में रिस्क और सिग्निफिकेंट रिस्क पे गुफ्तगू कर ली थी। लेकिन सिग्निफिकेंट रिस्क मुख्तसरन बात करें, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट उसके अंदर ऐसा मौजूद है कि जो अगर वो, वो रिस्क अकर कर जाता है तो मिसस्टेटमेंट जो होगी वो ग्रुप के लिए मटेरियल हो सकती है, तो वो फाइनेंशियल उसकी सिग्निफिकेंट। और तीसरी कैटेगरी होगी इनसिग्निफिकेंट कंपोनेंट्स की।
ये कैटेगराइजेशन इसकी कैसे होनी है, इसको हम अभी कुछ देर में जाया करते हैं, लेकिन उससे पहले हम देख लें कि क्या-क्या काम किया जाता है और फिर इन सब ये जो हमने चार तस-, अ, पांच एंटिटीज देखी थी इस ग्रुप के ऊपर किसको किस कैटेगरी में डालना है, इसके ऊपर फैसला आप लोग करेंगे। तो ये बातें हमने कर ली कि कंपोनेंट्स जो हैं वो significant due to their individual financial significance हो सकते हैं, कंपोनेंट्स विद सिग्निफिकेंट रिस्क हो सकते हैं और नॉन सिग्निफिकेंट कंपोनेंट हो सकते हैं। इसके बाद हम काम क्या-क्या करते हैं बेस्ड अपॉन देयर कैटेगराइजेशंस। एक काम यह होता है कि हर कम-, किसी भी कंपोनेंट के ऊपर एक लेवल ऑफ वर्क ये हो सकता है कि उस कंपोनेंट का ऑडिट किया जाए। ऑडिट क्या होता है? रीजनेबल एश्योरेंस लेवल का काम। आईएसएस पूरे लगेंगे, उन आईएसएस के मुताबिक पूरा उसका ऑडिट होगा। That's the first level of work. Second level of work ये होता है कि आप किसी कंपोनेंट के बारे में ये फैसला करते हैं कि यार ये कम, ये जो कंपोनेंट है, ये जो मुल्तान की एंटिटी है या श्रीलंका की एंटिटी है, या इस पूरे कंपोनेंट का कंप्लीट ऑडिट करना बारे में नहीं है, जरूरत नहीं है, इसके अंदर सिर्फ रेवेन्यू मटेरियल है या सिर्फ स्टॉक एंड ट्रेड मटेरियल है, ये दो लाइन आइटम्स मटेरियल है, बाकी चीजें इतनी गैर जरूरी हैं कि मैं उस पर टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता, तो मुझे सिर्फ रेवेन्यू का और स्टॉक एंड ट्रेड का ऑडिट करवा दो। तो आप कंपोनेंट से कह सकते हैं या खुद कर सकते हैं कि स्पेसिफिक अकाउंट बैलेंस, गैर जरूरी चीजें, other expenses, other income, payable छोटे से हैं, रिसीवेबल छोटे, मैं उस पर टाइम नहीं जाया करना चाहता। तो हो सकता है कि छोटे कंपोनेंट पे आप ये फैसला कर लें कि स्पेसिफिक लाइन आइटम को ऑडिट करना है। तो ये है audit of one or more account balance, class of transaction और डिस्क्लोजर्स, स्पेसिफिक एलिमेंट को ऑडिट कर लेना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में से, ये दूसरा लेवल ऑफ काम। तीसरा लेवल ऑफ काम ये है कि स्पेसिफिक एलिमेंट का भी कंप्लीट ऑडिट नहीं, स्पेसिफाइड प्रोसीजर्स कि मुझे सिर्फ फिक्स एसेट्स की फिजिकल वेरिफिकेशन कर दो, मुझे सिर्फ स्टॉक एंड ट्रेड की फिजिकल, मुझे सिर्फ जो, अम, फिक्स एसेट्स हैं उनकी वैल्यू इन यूज टेस्ट करके दे दो, स्पेसिफाइड प्रोसीजर्स। और ये ऐसा हो सकता है कि आप आठ दस बीस प्रोसीजर बनाएं कि हर फाइनेंशियल स्टेटमेंट लाइन आइटम जो चार पांच बड़े हैं उसमें से दो दो काम कहे, आप कंपोनेंट ऑडिटर से कह रहे हैं कि मुझे ये दस काम कर दे, पूरा ऑडिट तूने करना है नहीं करना, तुम्हारा स्टैट्यूटरी मसला नहीं मसला, I don't care, मुझे सिर्फ ये दस प्रोसीजर्स कर दो। तो तीसरा लेवल ऑफ वर्क ये हो सकता है। And the last level of work is के उस कंपोनेंट के ऊपर रिव्यू उसका करवा लिया जाए। रिव्यू मीनिंग बाय के मॉडरेट लेवल ऑफ एश्योरेंस।
I S R E के तहत 2400 या 2410 के तहत कंपोनेंट ऑडिटर से कहा जाए कि इसका तुम limited scope moderate level of assurance review कर दो, मेरे लिए काफी है, कंपोनेंट इतना बड़ा नहीं है कि इसके लिए पूरा ऑडिट करने की तकलीफ में पड़ा जाए। तो ये हो सकते हैं उसके साथ चौथा लेवल ऑफ वर्क। इसको हमने प्लॉट कर लिया इस शक्ल में कि जो इंडिविजुअली फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट कंपोनेंट है उसके केस के अंदर you will always need to perform a complete audit. वो आप कर रहे हो या कंपोनेंट ऑडिटर कर रहा हो, स्कोप ऑफ वर्क ये होगा कि उसका कंप्लीट ऑडिट होगा। जो दूसरी एंटिटी है कि audit of one or more account balances, ये किस पे किया जा सकता है? या तो ये सिर्फ सिग्निफिकेंट रिस्क वाली एंटिटी होगी या नॉन सिग्निफिकेंट कंपोनेंट होगा। इनके ऊपर आप ये कर सकते हैं कि आपको नजर आ रहा था कि श्रीलंका की एंटिटी के अंदर मुल्क के हालात खराब थे, इंपेयरमेंट के रिस्क थे, तो आपने कहा कि मुझे इसकी इंपेयरमेंट के ऊपर काम करके दे दो, फिक्स एसेट्स के ऊपर काम करके दे दो, स्टॉक पे, तो आपने स्पेसिफिक काम कर दिया, या फिर स्पेसिफाइड प्रोसीजर्स भी उन्हीं दोनों एंटिटीज पे आ रहे हैं कि जो फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट नहीं है on their own, depending upon the circumstances आप उनके ऊपर ये कर सकते हैं कि स्पेसिफिक प्रोसीजर्स करवा लें या फिर one or more account balance को ऑडिट करवा लें। And the third level is कि आपने रिव्यू प्रोसीजर्स जो करवाने हैं वो आप सिर्फ फाइनेंशियली इनसिग्निफिकेंट कंपोनेंट पे करा सकते हैं। जहां पे सिग्निफिकेंट रिस्क है वहां पे ऑडिट प्रोसीजर होना जरूरी है। सिग्निफिकेंट रिस्क चूंकि ऑडिट का रिस्क है इसलिए ऑडिट प्रोसीजर होना जरूरी है, इसलिए जो सेंटर वाला कॉलम है कंपोनेंट्स इंक्लूडिंग सिग्निफिकेंट रिस्क, उसके ऊपर रिव्यू प्रोसीजर not applicable हो गया क्योंकि रिव्यू प्रोसीजर के अंदर सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स नहीं होते। सिग्निफिकेंट रिस्क के ऊपर कोई ना कोई सब्सटैंटिव प्रोसीजर होना जरूरी होता है, hence that is not applicable. So ये हमारे पास, अच्छा, जो audit of component financial information है नॉन सिग्निफिकेंट कंपोनेंट के केस में लिखा हुआ है, अगर सिग्निफिकेंट रिस्क है, अब मैं पहली रो की बात कर रहा हूं, अगर एंटिटी फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट है तो ऑडिट करा लें, सिग्निफिकेंट रिस्क है तो ऑडिट करा लें। जो नॉन सिग्निफिकेंट कंपोनेंट है उसका ऑडिट करवाने की इजाजत तो है, but it is not common because it is inefficient. कि आप ऐसी एक चीज का ऑडिट पे टाइम लगा रहे हैं कि जो ग्रुप लेवल के ऊपर जाके बहुत ही इमटीरियल हो जाती है, तो उसके ऊपर ऑडिट ना कराएं, देख लेंगे कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर कराने की, रिव्यू कराने की, कोई स्पेसिफिक अकाउंट बैलेंस ऑडिट कराने की जरूरत है कि नहीं। इवन जो बिल्कुल इनसिग्निफिकेंट कंपोनेंट होता है उसके ऊपर कोई काम ना करना भी अलाउड होता है, अगर वो ग्रुप लेवल के ऊपर जाके वो सारा का सारा भी मिसस्टेट हो जाता है फर्ज कीजिए, तो ग्रुप की मटेरियलिटी में जाके उसका कोई ओपिनियन पे इंपैक्ट नहीं आना, तो you can decide कि मैं इसको, इसको आउट ऑफ स्कोप कर देता हूं, इस पे काम करने की जरूरत ही नहीं है। सारा भी मिसस्टेटेड होगा तो मेरा ऑडिट ओपिनियन इंपैक्ट इससे नहीं हो रहा होगा।
अच्छा जी, अब एक क्विक सी एक्सरसाइज करें, इन सबको कैटेगराइज कर दें उस टेबल के मुताबिक और बता देंगे किस पे क्या क्या काम करना चाहिए। कैटेगराइज क्या करना है? सिग्निफिकेंट एंटिटी, सिग्निफिकेंट रिस्क वाली एंटिटी, लिमिट इंफॉर्मेशन बहुत लिमिटेड सी है, लेकिन इसी की बुनियाद पे there could be multiple sets of answers, लेकिन इंफॉर्मेशन एक क्रिटिकल है कि हमने जो बाहर का मुल्क चूज किया है वो हमने श्रीलंका किया है। तो इसकी बुनियाद पे पहले तीन कैटेगराइजेशंस करें, कौन सा सिग्निफिकेंट है, कौन सा सिग्निफिकेंट रिस्क है, कौन सा इनसिग्निफिकेंट है, और फिर किसके ऊपर क्या काम होना चाहिए। काम की चार नौइयतें आपके पास मौजूद हैं। So take two three minutes and decide. जो शख्स मुकम्मल कर ले वो हाथ खड़ा करे, माइक आपके पास पहुंचाते हैं और एक दो लोगों से आंसर सुन के फिर आगे चलते हैं। दोस्त माइक लेके जरा पीछे जाइएगा, ये चूंकि थोड़ा सा सवाल सा है इसलिए नौजवानों को आंसर करना चाहिए। जी अब ये second half of the hall में से जवाब देगा जो भी देगा। And there is no right और रॉन्ग आंसर, लिमिटेड सी इंफॉर्मेशन है, आप अपनी अजम्पशन की बेस पे अपना आंसर जस्टिफाई कर सकते हैं। आने दें जरा पहले आपके पास आते हैं यार, वो उधर उस भाई के पास जाइएगा।
सर इसमें जो कराची और मुल्तान वाले हैं ये फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट कंपोनेंट्स होंगे हमारे, और जो पिंडी वाला है वो इनसिग्निफिकेंट कंपोनेंट होगा हमारा, और श्रीलंका वाला हमारा चूँकि रिस्क बेस उसमें है, फॉरेन ट्रांजैक्शन इन्वॉल्व है, तो इसलिए वो स्पेसिफिकली सिग्निफिकेंट कंसिडर होगा।
स्पेसिफिक रिस्क की वजह से, बिल्कुल ठीक। अगर कोई डिफरिंग व्यूज नहीं है तो अब इनकी कैटेगराइजेशन के ऊपर कोई बात करेगा कि इसके ऊपर काम क्या किया जाए, काम किस पे क्या क्या करना चाहिए। यहां तक तो आपने जो जवाब दिया वो ये हो गया कि फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट है लाहौर, कराची और मुल्तान, सिग्निफिकेंट रिस्क है श्रीलंका में, और नॉन सिग्निफिकेंट है पिंडी लेदर गुड्स गारमेंट्स जो भी था। और अब इन पे काम क्या क्या किया जाए? दोस्त जरा माइक इधर ले आएंगे।
सर ये जो सिग्निफिकेंट कंपोनेंट्स हैं इनका तो ऑडिट जो है वो लाजमी है, और तो ऑडिट हम करेंगे इनका जो फाइनेंशियल बेसिस पे जो सिग्निफिकेंट है।
बिल्कुल सही।
इसी तरह जो सिग्निफिकेंट रिस्क बेसिस पे हैं उनका भी ऑडिट लाजमी है, या फिर तो ऑडिट कर लें या फिर आ, कुछ स्पेसिफिक प्रोसीजर्स जो रिस्क को एड्रेस करने के लिए वो हम परफॉर्म कर लें।
जी।
और जो नॉन सिग्निफिकेंट है उनके लिए एनालिटिकल प्रोसीजर्स हैं, रिव्यू प्रोसीजर्स हैं, वो आप कर सकते हैं।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जनाब।
मेरा क्वेश्चन भी है एक सर, अगर ये नॉन सिग्निफिकेंट कंपोनेंट से, क्योंकि रिव्यू प्रोसीजर्स लिमिटेड होते हैं ना हमारे, कुछ इंक्वायरी के हो गए, एनालिटिकल हो गए, इससे हमें एविडेंस नहीं मिल रहा है, ये नॉन सिग्निफिकेंट, इनसिग्निफिकेंट तो नहीं ना है ये।
जी फरमाइए, फरमाइए। मैं अर्ज मैं, मैं अर्ज कर देता हूँ। देखें, आप रिव्यू प्रोसीजर परफॉर्म करते हैं तो उसकी बेस पे ऑडिट एविडेंस तो मिलना नहीं है, ज़ाहिर है वो ऑडिट हो ही नहीं। रिव्यू प्रोसीजर्स परफॉर्म करने के नतीजे में आपको ये इंडिकेशन मिलती है कि either there is a misstatement और इंफॉर्मेशन is not available, या कोई ऐसा मसला मौजूद है जो रिव्यू प्रोसीजर से आइडेंटिफाई होता है, तो फिर आप स्कोप इन्हेंस कर सकते हैं। तो रिव्यू प्रोसीजर्स की बेस पे जाहिर है कि ऑडिट एविडेंस तो नहीं मिलेगा, लेकिन रिव्यू प्रोसीजर से आपको मसला पता चल रहा है कि मिसस्टेटमेंट्स हैं या फिर इंफॉर्मेशन कंप्लीट नहीं है, या जैसे आप कह रहे हैं कि तसल्ली नहीं हो रही ना रिव्यू, तो फिर आप स्कोप बढ़ा सकते हैं, उसमें पाबंदी नहीं। सब्सटैंटिवली आप टेस्ट कर सकते हैं। Again you can go to कि स्पेसिफिक बैलेंस को करना है, स्पेसिफिक प्रोसीजर करना है या पूरा ऑडिट करना है, depending upon the problem being identified. अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। तो आ, अब हमारे पास जो एक दो और टॉपिक्स हैं देखने के, इसमें यह है कि जब आपने आ, ये फैसला कर लिया कि we are going to rely on the work of, ji
component के हवाले से क्वेश्चन सर, एक सब्सिडरी है, it is not a business, business नहीं है, तो एज पर I F S three तो हम कंसोलिडेट भी नहीं करते उसको, लेकिन क्या वो एक कंपोनेंट कंसीडर होगी?
फरमाइए। हाँ जी, कंपोनेंट कंसीडर होगी, क्योंकि अगर आप, अगर वो कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हिस्सा बन रही है किसी भी सूरत में और सेपरेट लीगल एंटिटी है कि जिसकी कंसोलिडेशन की आपकी लीगल रिक्वायरमेंट भी मौजूद है, अब वो I F R S के मुताबिक उसका इम्पैक्ट छोटा है या बड़ा, एक दफा आप कंपोनेंट कंसिडर करेंगे और हो सकता है कि वो इनसिग्निफिकेंट हो के उसका बिजनेस ही नहीं है, वो स्कोप आउट हो जाए, काम ना करना पड़े, लेकिन एक दफा वो कंपोनेंट के तौर पर कंसिडर जरूर करना पड़े। अच्छा जी, जब आप कंपोनेंट के, अभी हमने क्या फैसला किया था कि इस तस्वीर पे वापस आते हैं कि हमारे पास, अ, मुल्तान जेम्स और पिंडी और श्रीलंका, इनके लिए डिफरेंट ऑडिटर्स मौजूद हैं। अब इन ऑडिटर्स के काम को हमने इस्तेमाल करना है, तो ये कंपोनेंट ऑडिटर के साथ जो कम्युनिकेशन है, जो उसके काम का इस्तेमाल है, स्कोपिंग के बाद, प्लानिंग के इन फैसलों के बाद, one of the most important areas of this, uh, uh, topic है। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले कंपोनेंट ऑडिटर की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है। इसके अंदर भी एक प्रिंसिपल सिमिलर रहेगा कि जो हमने एक्सपर्ट में देखा था कि बंदा ठीक है कि नहीं, कि उसकी कंपिटेंस, कैपेबिलिटी, इंडिपेंडेंस, उन चीजों को आप देखेंगे, कंप्लायंस विद एथिकल रिक्वायरमेंट्स कर सकता है, प्रोफेशनली कंपिटेंट है, उसकी इन्वॉल्वमेंट ग्रुप ऑडिटर के साथ हो सकती है कि नहीं, उसकी रेगुलेटरी एनवायरनमेंट क्या है, पाकिस्तान में ही है तो ICAP के साथ क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ICAP के साथ रजिस्टर्ड फर्म है वगैरह वगैरह। श्रीलंका में है तो आपको देखना पड़ेगा कि उधर वो फ्रेमवर्क क्या है, क्या वहाँ पे इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स है, उसके साथ उसकी रेटिंग क्या है, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क किस तरह का है, क्योंकि ये बात सिर्फ ऐसे ही करने की नहीं है, there are lot of countries के जिनका अपना इंस्टीट्यूट नहीं होता, तो वहाँ की प्रैक्टिसिंग फर्म किसी और टेरिटरी के इंस्टीट्यूट के साथ मेंबर होती है। फॉर एग्जाम्पल अफ्रीका में बहुत से मुल्क ऐसे हैं कि जो institute of chartered accountant South Africa के मेंबर होते हैं, और नमीबिया में या बोट्सवाना में जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑपरेट कर रहे हैं वो उनके साथ, तो आपको देखना पड़ेगा कि उस मुल्क का फ्रेमवर्क, उसकी मेंबरशिप, उसकी क्वालिफिकेशन ठीक है कि नहीं। तो सबसे पहले आपने देख लेना है कि वो कंपोनेंट ऑडिटर ऐसा है कि उसके साथ काम किया जा सकता है कि नहीं। काम आगे बढ़ता है तो अच्छा, ये भी हो सकता है कि जो कंपोनेंट है, आप लाहौर में पेरेंट कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं और उसकी एक सब्सिडरी कंपनी पिंडी जेम्स जो है आपके फर्म का ही एक और ऑफिस वहाँ पे, तो कंपोनेंट ऑडिटर वो ऑफिस और उसका पार्टनर बन गया, वो कंपोनेंट ऑडिटर है। In that case you have an internal component auditor कि आपकी फर्म का हिस्सा है, तो इन that case आपके लिए थोड़ी सी आसानी हो जाती है कि आप internal processes of ethical compliance, quality reviews, independence, उन सब के ऊपर रिलाई कर सकते हैं। तो आपको कंपोनेंट ऑडिटर के ऊपर रिलाई करने के लिए निस्बतन कम काम करना पड़ता है। जाहिर है कि आपके फर्म के इंटरनल प्रोसीजर्स मौजूद होते हैं। अगर एक्सटर्नल फर्म है तो आपको उससे written confirmation of compliance with ethical requirements and that he understand the financial reporting framework के जिसके अंदर आप काम कर रहे हैं वो है, और कुछ प्रीवियस वर्क का भी एडवांटेज आपको मिल सकता है। जब आपने ये फैसला करना है कि जो कंपोनेंट ऑडिटर है उसका, उससे आपने कितना काम करवाना है, तो उसके लिए ये फैक्टर्स देखने के हैं। The component auditor, वो कंपोनेंट सिग्निफिकेंट है, रिस्क कितना है, आपकी ग्रुप एंगेजमेंट टीम को उस काम की, उन कंट्रोल्स की, उस सिस्टम की कितनी अंडरस्टैंडिंग है, और आपकी understanding of the component auditor कितनी है, आपको उस पर कितनी रिलायंस है, वो कितना काबिल है नहीं है, ये बातें देख के आप फैसला करेंगे कि उससे काम कराना है कि नहीं। Then we have to do certain risk assessment at the group level. Consolidated financial statements बननी है तो आपको देखना है कि अच्छा मुल्तान में क्या रिस्क है, पिंडी में, श्रीलंका में। आपको ग्रुप लेवल की एंटिटी की रिस्क असेसमेंट भी करनी है, जिसके लिए आप कंपोनेंट ऑडिटर की हेल्प भी ले सकते हैं। आपको नहीं पता श्रीलंका का एनवायरनमेंट या सेल्स कंपनी का एनवायरनमेंट या जेम्स के बिजनेस का एनवायरनमेंट, तो आप उनसे हेल्प ले सकते हैं। और एडिशनल चीज जो अंडरस्टैंडिंग की है, आपने ये समझना है कि कंसोलिडेशन के कंट्रोल्स क्या हैं, क्योंकि एक एडिशनल चीज ट्रिगर करती है ना। आपने कंसोलिडेशन के स्टैंडर्ड्स पढ़े हैं, उसके अंदर डिफरेंट टेरिटरीज हैं, डिफरेंट पीरियड एंड्स हैं, माइनॉरिटी इंटरेस्ट्स हैं, there are so many things के जिसकी बुनियाद पे आपको एडिशनल चीजें अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी और उसके मुताबिक आप रिस्क असेसमेंट करेंगे। और ये वो सिग्निफिकेंस की बातें हैं जिनको हमने पहले डिस्कस किया था। मटीरियलिटी कंसिडरेशंस को हम थोड़ा सा स्किप करते हैं, कम्युनिकेशंस की तरफ आते हैं। We've got two parts of communication. जिस तरह से मैंने कहा कि पहला पार्ट वो है कि जब आप ग्रुप ऑडिटर हैं तो as being the group auditor आपको कंपोनेंट ऑडिटर के साथ, सब्सिडरी के ऑडिट के साथ कुछ सजेस्टेड टॉपिक्स टू और कुछ रिक्वायर्ड टॉपिक्स होते हैं, उसके लिए you should have standard templates के जो बड़ी आसानी से I S A 600 की बेस पे बन सकते हैं। उसका रेफरेंस यहाँ पे मौजूद है कि आपको जब कंपोनेंट ऑडिटर से गुफ्तगू करनी है तो you have to get confirmation from him कि वो स्कोप ऑफ वर्क को, काम को, टाइमलाइंस को और आपकी रिक्वायरमेंट्स के साथ काम करने को एक्नॉलेज और कंफर्म कर रहा है। पहली आपको उससे ये कम्युनिकेशन मांगनी है। So you will write to him, you will give him instructions के कम्युनिकेट करो कि पहले तो जिम्मेदारी लेने को तैयार हो, फिर ये कि एथिकल रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर सकते हो, कंपोनेंट के लिए जो मटीरियलिटी आप डिटरमिन करेंगे वो उसको कम्युनिकेट करने की जरूरत है, सिग्निफिकेंट रिस्क जो आपने आइडेंटिफाई किए हुए ग्रुप के पर्सपेक्टिव से कंपोनेंट्स में वो आप उसको बताएंगे और रिलेटेड पार्टीज की फहरिस्त आप उसको बताएंगे। एंड then there are वो कम्युनिकेशंस के जो वो जवाब में आपको भेजेगा। ये लिस्ट है, ज़ाहिर है कि यहाँ पे सारी नाम पढ़ सकते हैं ना देख सकते हैं, इसलिए जो चीज बोल्ड हुई हुई है वो आपके सबसे ऊपर आईएसए का रेफरेंस है। ये चेकलिस्ट आईएसए 600-41 में मौजूद है, you can use it while determining कि आप कम्युनिकेशन आपको वहां से आनी क्या है और वहां से आपको वही कम्युनिकेशन आएगी जो कुछ आप उससे रिक्वेस्ट करेंगे। So all this is being requested by the parent company, the group auditor from the subsidiary auditor. Ethical compliance भी बताओ, आपने ग्रुप टीम की जो Group Audit टीम है उसकी रिक्वायरमेंट्स को समझ लिया है, कोई नॉन कंप्लायंस विद लॉज मिली है तो बता दी है, अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स बतानी है, मैनेजमेंट बायस नजर आए तो बताना है, सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी इन कंट्रोल बतानी है, कोई और सिग्निफिकेंट मैटर हो, और फिर फाइनली ओवरऑल फाइंडिंग, कंक्लूजन और ओपिनियन तुमने मुझे रिपोर्ट करना है। सो Group Audit के अंदर one of the most important things to be done by the parent, the group auditor is कि वो इंस्ट्रक्शंस भेजेगा जो कि इन तमाम सवालों के अगेंस्ट जवाब मांग रही होंगी। हो सकता है कुछ सवालों के अगेंस्ट जवाब not applicable आके आ जाए, लेकिन सवाल भी जाएगा और not applicable जवाब भी आएगा कि मुझे कुछ नहीं मिला इस, इस सिलसिले में, मुझे कोई मैनेजमेंट बायस की इंडिकेशन नहीं मिली, but you have to ask, he has to tell. तो ये रिक्वायरमेंट्स हमारी aligned with ISA 600 बड़ी जरूरी बातें हैं। फिर जब हम कंक्लूड करने को चलते हैं आईएसए 600 के अंडर Group Audit को, तो आपने देखना है कि क्या हमारे पास तमाम ग्रुप का सफिशिएंट अप्रोप्रिएट ऑडिट एविडेंस आ गया है कि नहीं। जिस तरह से एक सवाल किया था कि हो सकता है कि कहीं पे रिव्यू कराया हो, अब आपको लगे नहीं इसकी बेस पे तो तसल्ली नहीं आ रही, एडिशनल काम कराने की जरूरत है। आपने जो इन अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स मुख्तलिफ ग्रुप्स ने रिपोर्ट की थी उनका क्यूमुलेटिव इफेक्ट क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर मटीरियल है, ओपिनियन पे इंपैक्ट आना है कि नहीं, उसको देखने की जरूरत पड़ेगी। And you have to see के क्या कहीं पे ऐसा तो नहीं हुआ कि जो एंगेजमेंट टीम्स थी कंपोनेंट ऑडिटर्स की वो sufficient appropriate audit evidence as per my instructions, as per my comfort level obtain नहीं कर सकी। तो ये आपको कंप्लीशन अपने तौर पे देखनी है। Then there are additional communications, चूंकि आपने जब पेरेंट कंपनी का ऑडिट करते सिर्फ उसकी बातें बताई थी, लेकिन आपको Group Audit के जरिए अगर आपको श्रीलंका के अंदर कोई कंट्रोल के इश्यूज मिले हैं, वहां पे कोई फ्रॉड मिला है, वहां पे कोई सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी मिली है, तो ये बातें भी जो ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, ऑडिट कमेटी है, उसको इन्फॉर्म करने की जरूरत मौजूद रहेगी। तो आपको कोई फ्रॉड, कोई कंट्रोल डेफिशिएंसीज, नॉन कंप्लायंस नजर आती है तो आप इस लेवल पे भी बता सकते हैं। So last few minutes joint audits के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। Joint audits एक ऐसा टॉपिक है कि जो आईएसए के अंडर कवर्ड नहीं है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग में कवर्ड नहीं है। And why? Because when there is a joint audit, होता क्या है कि एक कंपनी है और उसके ऑडिटर्स दो ऑडिटिंग फर्म्स हैं। Why would you do that? There are two sort of reasons.
ये Group Audit के हवाले से क्वेश्चन है जी।
Uh, मैं एक कंक्लूड करके uh, मैं दो मिनट बाद सवाल लूंगा, लेट मी दो मिनट के बाद सवाल लूंगा, just let me conclude on this.
Group Audit के हवाले से। ओके।
अच्छा, सो Joint audits होते किस uh, सूरत हाल में है? एक तो ये कि जहां पे size of the entity is so huge कि एक फर्म के जाए बजाय दो फर्म जब अपने फोर्सेस ज्वाइन करती हैं तो आसानी से करती हैं। बाज दफा कंटिन्यूटी के लिए कर लिया जाता है कि एक फर्म के जब रोटेशन की रिक्वायरमेंट आएगी तो दूसरी फर्म को भी पांच साल नहीं होंगे तो वो कंटिन्यू करती रहेगी, तो बाज़ औकात कंटिन्यूटी के लिए कर लिया जाता है। लेकिन आईएसए के लिए कवर्ड इसलिए नहीं है इसमें कि even if the two there are two firms who are responsible for one audit, for the purpose of ISA and legal obligation दोनों ज्वाइंटली एंड सेवरली लायबल हैं, दोनों कंप्लीटली जिम्मेदार हैं पूरे फाइनेंशियल्स के लिए। लेकिन इसको एग्जीक्यूट करने के लिए फिर आप क्या करते हैं कि आप दोनों आपस में डिवीजन ऑफ वर्क करते हैं।
कि लेट से कि बैलेंस शीट का ऑडिट मैं कर लूंगा या लाइबिलिटीज का ऑडिट मैं कर लूंगा, एसेट्स का तुम कर लोगे, एक्सपेंसेस का मैं कर लूंगा, रेवेन्यू का तुम कर लोगे। लेकिन जब दूसरा कोई और काम कर रहा होता है तो जो ऑडिट रिपोर्ट होती है उसमें ये नहीं लिखा होता कि मेरे नाम के साइन के साथ कि अलीम जुबैर ओपिनियन दे रहा है रेवेन्यू पे और सलीम अहमद ओपिनियन दे रहा है एक्सपेंसेस पे, ऐसा नहीं है। पूरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर दोनों ओपिनियन दे रहे होते हैं। इसलिए इसका हल क्या है कि आप कंसिस्टेंसी लेके आएंगे दोनों के ऑडिट मेथड्स में, आप ये मेक श्योर करेंगे कि दोनों एक दूसरे के काम को मॉनिटर और कंट्रोल कर सकें, देख सकेंगे दूसरा क्या काम कर रहा है। You have to plan joint meetings, planning meetings, discussion meetings, क्या आपको पता हो कि दूसरा का, क्या काम कर रहा है। And the most important thing in this is कि आपको डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा नंबर वन कि जो डिवीजन ऑफ वर्क है वो, ताकि कोई चीज मिस ना हो जाए और अननेसेसरी ओवरलैप्स ना आए, ताकि जो एफिशिएंसी का पॉइंट है वही ना खत्म हो जाए। And you have to document के जो आपकी दूसरी फर्म के साथ डिस्कशंस हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, उनको बहुत अच्छे से डॉक्यूमेंट करना जरूरी है। अदरवाइज आप अपनी लाइबिलिटी में दो लोगों में ये मसला खदशा, खदशा हो सकता है कि काम कहीं पे भी ना हो रहा हो, इसलिए इन डिस्कशंस को डॉक्यूमेंट करना जरूरी है। So these are some consideration for joint audits. Otherwise joint audits के ऊपर ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वगैरह नहीं अप्लाई होते, ये कवर्ड uh, होती हैं under the ambit of normal auditing standards. तो अब सवाल ले लेते हैं। पहले हमारे जो साथी किसी और ऑफिस से बात कर रहे थे, चूंकि वो आवाज बुलंद कर चुके हैं, Group Audit के बारे में आपका सवाल जो
जी, अहमद बात कर रहा हूँ फैसलाबाद से।
फैसला
आवाज़ आ रही है आपको?
जी जी फरमाइए, थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा बस।
अच्छा जी, अब आ रही है आवाज़?
जी जी
जी, Group Audits में ये ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि जो सब्सिडरी और जो पेरेंट कंपनी है उनके जो फाइनेंशियल ईयर एंड्स हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं।
जी।
फॉर एग्जांपल ग्रुप की जो ईयर एंड है वो दिसंबर है और सब्सिडरी का जून है। अब डेफिनेटली जो सब्सिडरी की ऑडिट रिपोर्ट है वो जून की है और पेरेंट की वो दिसंबर की है। उस केस में क्या करेंगे? तो दोबारा से सब्सिडरी कंपनी दोबारा से फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पीरियड फॉलो करेगी इसका पेरेंट का?
जी, अगर वो फाइनेंशियल जी बिल्कुल सही है, बिल, बिल्कुल सही है आपका बड़ा। The question you are asking is a very practical question, happens all the time. खास तौर पे हमारे साथ इसलिए भी होता है कि इन मैनी केसेस कंपोनेंट्स और पेरेंट्स समटाइम्स डिफरेंट टेरिटरीज में रजिस्टर्ड होते हैं। पाकिस्तान के अंदर ज्यादातर कंपनीज जून एंड की होती हैं। अगर उसका उस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लिया किसी फॉरेन एंटिटी ने, जो कि पेरेंट ऑडिटर है तो उसका हो सकता है कि दिसंबर एंड हो, तो ये बड़ा कॉमन होने वाली चीज है। In that case if the subsidiary is a financially significant component, तो फिर उस पीरियड एंड का स्पेशली ऑडिट करना पड़ता है for the purpose of group audit. Group auditor को इंस्ट्रक्शंस देनी पड़ती है कंपोनेंट ऑडिटर को कि हो सकता है कि तुम्हारी रिक्वायरमेंट में हाफ ईयर का या तो लिमिटेड रिव्यू हो या काम हो ही ना, लेकिन मुझे इस स्पेशल ईयर का, तुम्हारा ईयर तो जून एंड है, मुझे जनवरी से दिसंबर का ऑडिट चाहिए for the purpose of group financial statements. तो ये रिक्वायरमेंट भी आती है, उसके अगेंस्ट काम भी करना पड़ता है। कंपोनेंट नहीं कर सकता तो पेरेंट का ग्रुप ऑडिटर आके खुद करेगा, लेकिन फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट में ये होगा, फाइनेंशियली सिग्निफिकेंट नहीं है तो जो स्पेसिफिक प्रोसीजर्स या स्पेसिफिक लाइन आइटम को ऑडिट करने की जरूरत है वो आप करेंगे। इनसिग्निफिकेंट के केस में सिर्फ ये मुमकिन होगा कि कंपोनेंट की टीम ने अगर रिव्यू कर दिया था तो आप उसी पे गुजारा करके चल जाएं। So that is possible only for insignificant components.
Joint audit के हवाले से क्वेश्चन है
जी फरमाइए।
कि जॉइंट ऑडिट्स में दो फर्म्स लेट से ऑडिट कर रही हैं तो लेटर हेड किस फर्म का यूज होगा?
Joint audits के लिए स्पेशल लेटर हेड्स बनाए जाते हैं। आजकल लेटर हेड्स बनाना तो ज़ाहिर है कोई मुश्किल काम नहीं होता, लेकिन प्रैक्टिकली मैंने भी जिधर जॉइंट जॉइंट ऑडिट्स किए हैं, टॉप के ऊपर दोनों फर्म्स का नाम लिखते हैं, नीचे दोनों फर्म्स के पार्टनर साइन करते हैं, तो स्पेसिफिक वो बना लिया जाता है लेटर हेड।
मुल्तान ऑफिस से भी हम क्वेश्चन ले सकते हैं और फिर हम कंक्लूजन की तरफ चलेंगे। Multan office, do we have any question? I suppose we don't have any question from Multan office. Um, I guess we go good to conclude.
जी आ, आ, अभी चूंकि हम ओवररन कर चुके हैं, मैं आपको सिर्फ ये आ, थोड़ी सी सहूलत दे देता हूँ कि मेरा ईमेल एड्रेस है अलीम डॉट जुबैर, अगर आप नोट करना चाहें, at the rate of P W C dot com. अभी कुछ वक्त की लिमिटेशन की वजह से आ, एक आध सवाल ले लें, कंक्लूड करते हैं। मेरा ख्याल अगले एक दो सवाल ले लेते हैं। दोस्त आप बताइएगा और फिर आप। Aleem dot Zubair at the rate of P W C dot com. So if you want to reach out, आप मुझे ईमेल कर दीजिए, अपना नंबर शेयर कर लीजिए, ज़रूरत पड़ेगी तो गुफ्तगू कर लेंगे। जाहिर है कि महदूद वक्त में हम इन टॉपिक्स को इतना ही देख सकते थे, तिश्नगी रह जाती है, और कोई सवाल हो कोई बात हो तो इंशाल्लाह बाद में भी की जा सकती है।
सर सर हम ऑडिटर्स हैं ब्रांच ऑफिस के और वो पाकिस्तान में लोकेट है। हेड ऑफिस ओवरसीज है और हेड ऑफिस ने कुछ एक्सपेंसेस इंकर किया on the behalf of branch, like shared allocated admin expenses हैं, डिज़ाइन की कॉस्ट है, फिजिबिलिटी है। तो सर हम रिव्यू रिपोर्ट की तरफ जाएंगे या एग्रीड अपॉन प्रोसीजर की, आपका क्या इसमें रिकमेंडेशन है?
देखें, ये तो जाहिर है कि जिस तरह से मैंने अपनी एग्जांपल के केस में भी कहा था कि ये नेसेसरीली हतमी आंसर तो नहीं दिया जा सकता लिमिटेड इंफॉर्मेशन की बेस पे। मटेरियलिटीज के सिग्निफिकेंस के सवाल है। लेकिन आप जो बात कर रहे हैं कि जब ऐसा प्रैक्टिकली यूँ होता है कि वो एक्सपेंसेस कि जो पेरेंट कंपनी ने ब्रांच को एलोकेट किए होते हैं डिवीज़न ऑफ़ वर्क करते हुए पेरेंट ऑडिटर बाज़ ये बता देते हैं कि इन एक्सपेंसेस को मैंने सेंट्रली देख लिया है तो आपको इस पर काम करने की ज़रूरत नहीं है। So sometimes parent parent auditor के साथ कम्युनिकेशन के ज़रिए ये मामला एड्रेस हो सकता है कि इस डुप्लीकेशन ऑफ़ वर्क की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो लोकल ऑपरेशन हैं, उसकी सिग्निफिकेंस देखते हुए आप काम का फैसला करेंगे Audit रिव्यू या
लेकिन सर अगर हेड ऑफिस रिलेक्टेंट है हेड ऑफिस इसको चाह ही नहीं रहा कि हम इसको अकाउंट फॉर करें पेरेंट ऑडिटर के साथ कम्युनिकेट करें और वो मटेरियल भी है ब्रांच ऑफिस की फाइनेंशियल स्कोप लिमिटेशन है फिर हम
फिर तो स्कोप लिमिटेशन है ना आप ज़ाहिर ज़ाहिर आपको एक चीज़ पे सफिशिएंट अप्रोप्रिएट Audit एविडेंस ना पेरेंट दे रहा है, ना ब्रांच दे रही है तो फिर आप ऑडिट तो नहीं कंप्लीट कर सकेंगे।
ठीक सर।
जी दोस्त।
सर एक कंपनी है जिसकी सिर्फ एसोसिएट है और बेस्ड ऑन कॉमन डायरेक्टरशिप है और कंपनी के पास ऑप्शन थी कि वो कॉस्ट पे अकाउंट फॉर कर सकती है या इक्विटी मेथड पे। इन केस वो इक्विटी मेथड पे अकाउंट फॉर करती है, उसकी कोई सब्सिडरी भी नहीं है, जस्ट एसोसिएट है और बेस्ड ऑन कॉमन डायरेक्टरशिप है, क्या वो कंपोनेंट कंसिडर होगा?
देखिए ये सवाल it's it's more of accounting का क्वेश्चन मेरे लिए इस सवाल का जवाब ये है कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के जो ग्रुप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हिस्सा बन जाती हैं, वहाँ पे कंपोनेंट कंसीडर होगा। अगर आप इक्विटी मेथड यूज़ करते हुए वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का हिस्सा बन रहा है based on what is irrelevant अगर फैसला हो गया है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे इक्विटी मेथड अप्लाई होना है तो कंपोनेंट बन जाता है। फैसला ज़ाहिर है कि उसमें कंट्रोल वगैरह देखना होगा, सब सब बातें होंगी तो उस बहस में मैं अभी नहीं कहूँगा।
इन केस में कॉमन डायरेक्टरशिप डायरेक्टरशिप है और लेस देन ट्वेंटी परसेंट है तो फिर फाइनेंशियल
मैं आपसे ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये, इस सवाल का मैं आंसर, ये अकाउंटिंग का वो सवाल है जिसका मैं अभी जवाब नहीं देना चाह रहा। एक डायरेक्टर भी लेस देन ट्वेंटी वाला सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस हो तो आप कर लेंगे। ये तो सब्जेक्टिव उन सर्कमस्टांसेस पे फैसला है ना।
जी।
हो सकता है लेस देन ट्वेंटी परसेंट पे सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस उस डायरेक्टर का हो सकता है कॉमन डायरेक्टरशिप में। तो ये बातें तो केस टू केस देखी जा सकती हैं। जी भाई।
सर एक क्वेश्चन है फैसलाबाद ऑफिस से।
जी। जी फरमाइए।
सर अभी करंटली यूडीआईएन एप्लीकेबल हो गया है। आ, तो जब Joint ऑडिटर्स होंगे तो यूडीआई नंबर एक लगाएँगे या दोनों ऑडिटर्स अपने अपने जनरेट करके लगाएँगे दोनों यूडीआईएन?
इसके ऊपर आपको मेरा मशवरा है कि मैं अभी ICAP की तरफ़ से जवाब नहीं दे सकता, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग एफ ए क्यू की बुनियाद पे यही है कि दो U D I U D I लेने होंगे। बट हतमी आंसर इसको मत समझिएगा, मेरी यादाश्त यही कहती है।
ओके सर रिव्यूज के ऊपर भी यूडीएन हमें पेश करना पड़ेगा, लाइक ऑडिट्स पे तो हम करेंगे रिपोर्ट देते हुए, रिव्यूज के ऊपर भी यूडीए नंबर चाहिए।
जी। जी, मूविंग फॉरवर्ड वो भी करना पड़ेगा। जी करना पड़ेगा।
ओके Thanks.
Sir.
Suppose the expert was involved in valuation of properties under construction. Subsequently, the court engaged their own experts and it turned out that the valuation of expert selected by auditor expert was wrong.
जी मैं ये सवाल तो वैसा ही है कि जिस तरह ऑडिट के किसी भी चीज में आपको कोर्ट पे जाना पड़े तो उसका सवाल आ सकता है। आप सिर्फ उस केस के अंदर अपनी लाइबिलिटी में महफूज रहेंगे कि अगर आपने वो तमाम प्रोसीजर्स के जो I S A six twenty में रिक्वायर्ड थे वो परफॉर्म कर लिए, आपके पास डॉक्यूमेंटेशन है ऑफ ऑल दीज मैटर्स कि उसकी कॉम्पिटेंस, कैपेबिलिटी, उसकी इंडिपेंडेंस, उसका काम, उसको जो डेटा गया था, जो जवाब आया था, उसकी अजम्पशंस, वो जो कुछ required by I S A six twenty था वो सब आपने कर लिया। जिम्मेदार तो आप हैं, लेकिन it is like any other fraud misstatement in the audit के एब्सोल्यूट एश्योरेंस तो नहीं है, गलती फिर भी हो सकती है। कोर्ट में अगर आप ये साबित कर देते हैं कि मैंने जो मेरा फ्रेमवर्क था उसके मुताबिक सब कुछ कर लिया है तो जान छूट जाएगी। अगर आपने कुछ देखे बगैर एक्सपर्ट को रिलाई किया हुआ है तो कोर्ट को अगर कोई समझाने वाला हुआ तो आप फंस जाएंगे। ठीक है जी, बस अब, अ, काफी ओवररन हो गया।
Sir last last As a group auditor component auditor की रिपोर्ट पे हम रिलाई कर सकते हैं?
चलें last question. कंपोनेंट की ऑडिटर की रिपोर्ट पर रिलाई करते हैं, लेकिन वो उन तमाम फहरिस्तों में आखिरी लाइन थी कि उसका कंक्लूजन और ओपिनियन आपने ऑब्टेन करना।
अगर फर्ज
उस सबको करने के सिर्फ रिपोर्ट उठा के नहीं रिलाई कर सकते, पूरे फ्रेमवर्क के बाद तो आप उसके ओपिनियन को इस्तेमाल कर ही रहे होते हैं ना।
जो कंपोनेंट है वो एक पब्लिक लिस्टेड कंपनी है।
उसका जो audit for the purpose of statutory audit किया है उसने, सिर्फ वो रिपोर्ट आप इस्तेमाल नहीं कर सकते कि उसने चूंकि स्टैट्यूटरी ऑडिट कर लिया बस रिपोर्ट ले ली। ना ना, आपने अपनी रिस्क असेसमेंट करनी है, अपनी इंस्ट्रक्शंस इशू करनी है, उससे उन सब चीजों पे जवाब लेना है और फिर उसकी सिर्फ उसकी रिपोर्ट को उठा कर रिलाई नहीं कर सकते क्योंकि उसने वो सब कम्युनिकेशंस आपको नहीं की जो इधर रिक्वायर्ड है। ठीक, ठीक है जी, अ, बहुत शुक्रिया। जिस तरह से मैंने अर्ज किया कि मैंने ईमेल एड्रेस भी आपसे शेयर कर लिया है, अगर आप बाद में भी राब्ता करना चाहें तो, अ, आई एम अवेलेबल इंशाल्लाह। It has been nice getting in touch with all of you and interacting through this this session. तो आप सबकी तवज्जो का बहुत शुक्रिया।